हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज के सेशन में मैं आप लोगों के लिए CTET Paper 2 Science की एक स्पेशल सीरीज़ यहाँ पे लेके आई हूँ, जिसके अंदर यहाँ पे हम एक स्पेशल सेशन यहाँ कवर करेंगे, जिसके अंदर हम यहाँ फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायो के जो टॉप 50 क्वेश्चन हैं वो मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे डिस्कस करने वाली हूँ। ये जो 50 क्वेश्चन मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए पिक किए हैं, इसमें डायरेक्ट क्वेश्चन आपको बहुत कम मिलेंगे। ज़्यादातर क्वेश्चन आपके असर्शन रीजन बेस्ड और ऐसे क्वेश्चन जिनमें आपके मिस्टेक होने के चांसेस हो सकते हैं। मैंने उन 50 क्वेश्चन को यहाँ पे पिक किया है ताकि आप एग्जाम के लिए इन एंड आउट तैयार होकर चलें। और अगर आप फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहे हैं और ये वीडियो आप लोगों को इफेक्टिव लगती है तो कमेंट सेक्शन में मैंने आप लोगों के साथ सीटेट साइंस की जो प्लेलिस्ट है, साथ ही साथ मैथ्स की प्लेलिस्ट को पिन कर दिया है। अभी आप लोगों के पास सफिशिएंट टाइम है, उन वीडियो से अपनी जो प्रेपरेशन है वो कर सकते हैं। तो चलिए इन 50 क्वेश्चन को यहाँ पे डिस्कस करते हैं और मैं उम्मीद करूँगी कि आप फर्स्ट क्वेश्चन से लेकर 50 क्वेश्चन तक यहाँ पे अटेंटिव रहेंगे और इन एक एक क्वेश्चन का जो कॉन्सेप्ट है और साथ ही साथ जो एक्चुअल आंसर है उस तक यहाँ पे पहुँचेंगे। तो चलिए हम इस सेशन को यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। अब मैं आप लोगों के साथ आज के इंपॉर्टेंट सेशन यहाँ पे शुरू करती हूँ। तो देखिए, पहला क्वेश्चन हम लोगों के सामने है, which of the following statement are correct, यानी कि निम्न में से कौन सा कथन सही है, हमें वो चुनना है। तो देखिए यहाँ पे मोशन चैप्टर से रिलेटेड आपका ये क्वेश्चन पूछा गया है और अच्छा क्वेश्चन है क्योंकि अगर आप ध्यान से इस क्वेश्चन को नहीं देखते तो यहाँ पर आपके मिस्टेक होने के चांस हो सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे बोल रखा है कि a body can have zero distance, यानी कि कोई एक ऐसी वस्तु जिसके शून्य दूरी हो पर किंतु यहाँ पे नॉन जीरो डिस्प्लेसमेंट हो। अब देखिए यहाँ पर अगर हम इस सेंटेंस को समझने की कोशिश करें तो इसका मतलब यह है कि अगर कोई व्यक्ति जो है कुछ दूरी तय करेगा तो आपको मैंने बताया था कि डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में क्या फ़र्क होता है। डिस्टेंस होता है जो आप एक्चुअल दूरी तय करें और डिस्प्लेसमेंट होता है जो शॉर्टकट हो, और डिस्प्लेसमेंट आपका ज़ीरो हो सकता है, मैंने आपको बताया था जब आप उसी पॉइंट पे वापस आ जाओ, बट डिस्टेंस कभी आपका ज़ीरो नहीं होता, यानी कि अगर आप शॉर्टेस्ट पाथ से भी जा रहे हैं तो भी वो आपका एक्चुअल डिस्टेंस जो है काउंट होगा। सिंपल सी बात है, डिस्टेंस ज़ीरो नहीं हो सकता, डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो हो सकता है, और ये स्टेटमेंट इस वजह से यहाँ पे हो गई गलत। अब अगले स्टेटमेंट में क्या बोल रखा है, a body can have zero speed but non zero velocity. अब देखिए स्पीड और वेलोसिटी का अगर हम कॉन्सेप्ट देखें, यानी कि चाल और वेग का अगर हम कॉन्सेप्ट समझते हैं तो स्पीड होता है कि कितनी दूरी आप तय करेंगे कितने समय में, और अगर हम इसमें दिशा दे दें, यानी कि अगर हम इसमें डायरेक्शन फिक्स कर दें तो वही आपकी वेलोसिटी होती है। तो सिंपल सी बात है कि स्पीड में जब डायरेक्शन आ जाए तो आपकी वेलोसिटी यानी कि वेग कहलाती है। तो अगर यहाँ पर आपकी स्पीड को हम ये ज़ीरो कंसिडर कर रहे हैं तो वेलोसिटी नॉन ज़ीरो कैसे हो सकती है?
सिंपल सी बात है कि हम ये कह नहीं सकते कि किसी भी चीज़ का जो स्पीड होगा वो आपकी शून्य होगी, तो ये स्टेटमेंट भी यहाँ पे हो जाता है गलत। अब देखिए अगले स्टेटमेंट में हमें क्या बोल रखा है, a body can have zero velocity but non zero acceleration. अब इसके एग्जाम्पल को जरा हम समझते हैं कि अगर हमने एक बॉल को ऊपर की तरफ थ्रो किया तो देखिए एक पॉइंट के बाद वो नीचे आने लग जाएगी। ये तो हम लोगों को पता है कि अगर आप एक बॉल को या एक स्टोन को ऊपर फेंकेंगे तो एक हाइट तक वो जाएगी और उसके बाद वो नीचे आ जाएगी। जब वो इस हाइट पे होती है तब इसकी वेलोसिटी क्या होती है, ज़ीरो, पर इस समय इसका एक्सेलरेशन आपका ज़ीरो नहीं होता। तो यानी कि ये वाला स्टेटमेंट यहाँ पे हमारा सही लग रहा है। It means जिसमें आपको ए और बी दे रखा है वो स्टेटमेंट तो यहाँ पे आपके हो जाते हैं गलत। तो हमारे पास दो ही, सॉरी, एक ही स्टेटमेंट बचता है जो कि है थर्ड स्टेटमेंट, जिसमें सी और डी को सही बोल रखा है। यानी कि जिसकी वेलोसिटी ज़ीरो हो, नॉन ज़ीरो एक्सेलरेशन हो सकता है। कौन से केस में, जब आप बॉल को ऊपर की तरफ फेंक रहे हैं और किसी चीज़ का डिस्प्लेसमेंट जो यहाँ पे विस्थापन है वे आपका ज़ीरो हो सकता है और नॉन ज़ीरो वेलोसिटी हो सकती है। ये दोनों स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा थर्ड ऑप्शन। जैसा कि मैंने कहा आज के सेशन में आप लोग लास्ट तक बने रहिएगा, क्योंकि आज के सेशन के जो भी क्वेश्चन होंगे उसमें आपको डायरेक्ट आंसर नहीं, उसमें आपको कॉन्सेप्ट साथ में मिलता रहेगा, ताकि उससे रिलेटेड इन एंड आउट आपको सारी नॉलेज हो। इससे रिलेटेड किसी भी तरीके का क्वेश्चन आ जाए आप लोग आसानी से यहाँ पे कर पाएँ। अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है कि एक सैंपल है जिसमें पानी जो है 102 डिग्री पे बॉईल हो रहा है, वो भी नॉर्मल टेम्परेचर में। तो देखिए अगर मैं एक पानी का यानी कि नॉर्मल वाटर का बॉइलिंग पॉइंट आपसे पूछूं तो आप कहेंगे 100 डिग्री सेल्सियस होता है। सिंपल सी बात है, 100 डिग्री सेल्सियस पे वो बॉईल होने लग जाता है। पर अगर मैं पूछूं कि पानी को बॉईल होने में कितना मिनट लगेगा तो आप कहेंगे 2 से 3 मिनट में ये अपना बॉईल होने लग जाता है। और अगर मैं इसकी जगह पूछूं कि चाय को बनने में कितने मिनट लगेंगे तो आप कहेंगे कि कम से कम 8 से 10 मिनट लगता है। क्यों लगता है? क्योंकि हम इसमें चीज़ें ऐड करते हैं। क्या-क्या ऐड करते हैं? मिल्क ऐड करते हैं, इसमें हम चीनी ऐड करते हैं, मतलब चाय पत्ती डालते हैं। इन सब की वजह से इसका जो आपका बॉइलिंग पॉइंट होता है वे क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है। मींस इसको ज़्यादा समय लगता है बॉईल होने में। सिंपल सी बात है कि यहाँ पर आप कंपेयर कर पाएंगे कि पानी का बॉइलिंग पॉइंट तो 100 डिग्री है, पर अगर हमने उसमें कुछ भी सॉल्वेंट ऐड कर दिया तो उसको समय लगेगा और उसका बॉइलिंग पॉइंट जो है वो बढ़ जाएगा। इसी वजह से पानी जो है 100 डिग्री पे बॉईल हो जाता है और चाय उससे ज़्यादा पे बॉईल होती है। अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या पूछ रखा है कि अगर पानी जो है 102 डिग्री पे आपका बॉईल हो रहा है तो वो फ्रीज कितने में होगा। तो देखिए यहाँ पर अगर हम एक नॉर्मल वाटर की बात करें तो ये ज़ीरो डिग्री सेल्सियस पे आपका फ्रीज हो जाता है। ये तो हमने कॉन्सेप्ट पढ़ा है। इसके अलावा एक और चीज़ आपको पता होना चाहिए कि जिन जगह पे स्नो बहुत ज़्यादा पड़ती है, बर्फ़बारी ज़्यादा होती है, वे अपने घरों के सामने क्या करते हैं, नमक वगैरह छिड़क के रखते हैं। नमक वगैरह क्यों छिड़क के रखते हैं? ताकि उनका जो फ्रीजिंग पॉइंट होता है वे डिक्रीज़ कर सकें। सिंपल सी बात है, जिस सब्सटेंस का, जिस भी वस्तु का जितना ज़्यादा बॉइलिंग पॉइंट होगा उसका फ्रीजिंग पॉइंट ज़ीरो से उतना ही कम होगा। यानी कि हम ये नहीं कह सकते कि ये बिल्कुल भी फ्रीज ही नहीं होगा, ये जमेगा ही नहीं, ये नहीं कह सकते। इसके अलावा ये ज़ीरो डिग्री पे बॉईल नहीं हो सकता क्योंकि ज़ीरो सॉरी फ्रीज नहीं हो सकता। ज़ीरो डिग्री पे वही फ्रीज होगा जो कि एक सौ सौ डिग्री पे आपका बॉईल होगा, ये भी नहीं हो सकता। तो जैसे कि मैंने कहा कि जो वस्तु जितने ज़्यादा टेम्परेचर पे बॉईल होती है वो उतने कम टेम्परेचर पे फ्रीज होती है। तो यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो होगा आपका पहला ऑप्शन। इस तरीके का आपके एग्जामिनर क्वेश्चन बना के दे सकते हैं, इसको आपको बहुत अच्छे से करना है। इसके अलावा यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो वेदर चार्ज से रिलेटेड यहाँ पे मैंने आप लोगों के साथ कल भी व्हाट्सएप में एक क्वेश्चन शेयर किया था और यहाँ पे ये जो कॉन्सेप्ट है इसको बहुत अच्छे से समझना है। इसके अंदर आप लोगों को कोई भी जो यहाँ पे कॉन्सेप्ट है उसको बहुत डिटेल में यूज़ नहीं करना, बस यहाँ पे लॉजिक को यूज़ करना है। सबसे पहले आप लोगों को कुछ चीज़ें मैं यहाँ पे ऐड कर दूँ जो साउथ के रीजन होते हैं, जैसे कि हमारे हो गए चेन्नई हो गए, कोची हो गए, इनमें क्या होता है, इनमें चाहे आप समर में देख लीजिए चाहे आप विंटर में देख लीजिए, यहाँ पर एक एवरेज टेम्परेचर होता है। इनमें टेम्परेचर गैप जो होता है वे सबसे मिनिमम होता है, यानी कि यहाँ पर आपको देखने को नहीं मिलेगा कि बहुत ज़्यादा ठंड पड़ रही है। तो इनके बीच का जो रेंज होता है वे लगभग लगभग सेम होता है, यानी कि मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर जो है लगभग पास पास ही दिखेंगे। तो यहाँ पर अगर मैं क्वेश्चन को देखूँ तो क्वेश्चन में बोल रखा है कि जो अधिकतम टेम्परेचर है जनवरी में वो है 23 और न्यूनतम है 9, तो ये आपके साउथ की रीज़न नहीं हो सकते। तो इस तरीके से आपको साउथ की रीज़न यहाँ पे काट लेने हैं। इसके अलावा एक चीज़ आपने गौर की, यहाँ पे दो ऑप्शन बच गए, एक बच गया शिमला, एक बच गया यहाँ पे जोधपुर। अब देखिए यहाँ पर जो अगर मैं शिमला की बात करूँ तो सबको पता है कि शिमला एक ठंडी जगह है, तो जनवरी में उनका टेम्परेचर जो मिनिमम टेम्परेचर है कम से कम माइनस में तो जाना ही चाहिए। अगर माइनस में नहीं जा रहा तो वो शिमला तो नहीं हो सकता। तो यहाँ पे हमारे पास एक ही ऑप्शन बच गया जो कि है जोधपुर।
अब देखिए अगर मान के चलिए कि हमें दो ऑप्शन ऐसे दे दिए जाते, जैसे कि जोधपुर दे दिया जाता और यहाँ पे दे दिया जाता दिल्ली। अगर हमें इन्हें कंपेयर करना होता है तो देखिए अगर हम दिल्ली और जोधपुर को कंपेयर करें तो जोधपुर जो है वो आपकी वार्म जगह है, गर्म जगह है, तो यहाँ पर जो तापमान होगा ये 40 से ज़्यादा जाएगा मई और जून में। तो आप इस तरीके से इन्हें तुलना करेंगे। इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो तो आप लोगों का यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, जोधपुर हो जाएगा। बाकी चेन्नई साउथ का रीज़न है, कोची साउथ का रीज़न है, शिमला नहीं हो सकता क्योंकि जनवरी में भी माइनस में टेम्परेचर नहीं है। तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आप यहाँ पे डील करेंगे। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है एक इजी क्वेश्चन है, अगर आपने जो कॉन्सेप्ट है वो पढ़ा है तो आप इस प्रश्न को आप आसानी से कर पाएंगे। एक फिल इन द ब्लैंक्स हम लोगों को यहाँ पे दे रखा है, the process of dash in frog is control by the hormone, यानी कि एक ऐसी प्रक्रिया है जिसे यहाँ पे मेंढकों के अंदर यहाँ पे हार्मोन द्वारा नियंत्रित किया जाता है। Dash whose production required the presence of dash in water, यानी कि जिसमें कौन सा हार्मोन आपको चाहिए होगा ये बताना है, और साथ ही साथ इसकी प्रोडक्शन के लिए पानी में डैश की ज़रूरत है। जब मैंने आप लोगों के साथ फ्रॉग का ये कॉन्सेप्ट डिस्कस किया था मेटामॉर्फोसिस, तब मैंने बताया था कि फ्रॉग के अंदर यहाँ पर मेटामॉर्फोसिस होता है और इसको कौन सा हार्मोन कंट्रोल करता है, इसको यहाँ पे थायरॉक्सिन हार्मोन कंट्रोल करता है। और थायरॉक्सिन हार्मोन सही मात्रा में रिलीज हो इसके लिए पानी में उस समय आयोडीन का होना आवश्यक होता है। इसी तरीके का एक क्वेश्चन और भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में आया है, उसमें तो डायरेक्ट ये पूछा गया था कि मेटामॉर्फोसिस के अंदर यहाँ पे कौन से, अ, एलिमेंट की रिक्वायरमेंट होती है, तो यहाँ पे था आयोडीन। कौन से मिनरल की रिक्वायरमेंट होती है, आयोडीन। तो इस तरीके से ये क्वेश्चन दिया हुआ था। यहाँ पर फुल पेज एक पूरा स्टेटमेंट वाइज ये क्वेश्चन बना के हमें दे दिया गया। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन जरा हम यहाँ पे देखते हैं। तो देखिए जो असर्शन रीज़न होते हैं वो एक्चुअल में इसीलिए बनाए जाते हैं ताकि आप यहाँ पर मिस्टेक करें, यानी कि ऑप्शंस को आपको बहुत ध्यान से पढ़ना है, अदरवाइज यहाँ पे मिस्टेक होने के चांस होते हैं। अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है the volume of all solid increases on melting, यानी कि अगर आप यहाँ पे सभी सॉलिड को लेते हैं और उनको अगर आप मेल्ट करते हैं तो उसका वॉल्यूम जो है वो बढ़ता है, उसका आयतन जो है पिघलने पे किसी भी ठोस वस्तु का वो आपकी उसमें वृद्धि होती है। अब आप लॉजिकली सोचेंगे तो आपको लगेगा ये सही है, क्यों? क्योंकि अगर आप किसी भी चीज़ को मेल्ट करेंगे, लाइक आयरन को अगर आप मेल्ट कर रहे हैं तो आयरन पिघल के एक्सपैंड होगा, हर चीज़ एक्सपैंड होती है। बट यहाँ पर आपको एक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, यहाँ पे ऑल की वजह से ये ऑप्शन गलत हो गया। अब आप कहेंगे ऑल की वजह से क्यों गलत हो गया, क्योंकि आप अगर सभी सॉलिड की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे आप डायमंड की भी बात करेंगे और डायमंड जो है ये आपका यहाँ पर अगर हम उसे मेल्ट करते हैं तो ये एक्सपैंड नहीं होता, तो इस वजह से यहाँ पे अजर्शन तो हो जाता है हमारा गलत। अगर इसमें यहाँ पे ऑल वर्ड नहीं होता तब ये स्टेटमेंट यहाँ पे सही था। तो इस हिसाब से यहाँ पे ए जो है अजर्शन जो है वो गलत है। तो यहाँ पे पहला ऑप्शन हमारा कट गया क्योंकि A and R are true बोल रखा है, यानी कि ए और आर दोनों सत्य है ये बोल रखा है, तो ये गलत हो गया। इसके अलावा both A and R are true, तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत हो गया। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे एक ही ऑप्शन बचता है जिसमें ए और आर दोनों को ही फॉल्स बताया गया है। तो इस तरीके से आपको साथ में ऑप्शंस भी यहाँ पे एलिमिनेट करने हैं। साथ ही साथ अब मैं आप लोगों के साथ एक क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस कर रही हूँ और यही क्वेश्चन आप लोगों को यहाँ पे हिंदी मीडियम में भी दिख जाएगा। अदरवाइज़ यहाँ पे टर्म्स जो है ज़्यादा मुश्किल नहीं है, आप इसे ईजिली पढ़ सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे बोल रखा है कि किसी वस्तु का यहाँ पे जो वेट है, जो भार है यहाँ पे आ, हवा में, वो कितना है, डेढ़ सौ न्यूटन है। उसके बाद यहाँ पे बोल रखा है कि वेट ऑफ the object यानी कि उसी वस्तु का जो भार है लिक्विड ए में सौ न्यूटन हो गया। अब ये कैसे हो सकता है, यहाँ पे था डेढ़ सौ न्यूटन, यहाँ पे हो गया सौ न्यूटन, यानी कि कुछ तो गड़बड़ी है। अब इसके अलावा आगे बोल रखा है the weight of the object in liquid B is 95 newton. अब इस चीज़ को समझते हैं। यहाँ पे बोल रखा है कि हवा में है डेढ़ सौ न्यूटन, यहाँ पे मैंने लिख दिया। इसके बाद बोल रहे हैं कि दो लिक्विड है, जैसे कि ये हो गया लिक्विड ए और ये हो गया आपका लिक्विड बी, तो मैंने इस तरीके से बना दिया। अब लिक्विड ए में बोल रखा है कि इसका जो भार है वो आपका सिर्फ 100 न्यूटन रह गया और इसमें 95 न्यूटन रह गया, तो बाकी भार गया तो गया कहाँ। सबसे पहले तो आपको ये समझना होगा कि दोनों के दोनों लिक्विड के कॉन्सेप्ट में यहाँ पे अगर हमारा वेट जो है एक तरीके से हम यहाँ पे बैलेंस कर रहे हैं तो वो किस हिसाब से कर रहे हैं। इस वस्तु को हमने जब इसके अंदर डाला होगा तो यहाँ पर इस वस्तु में नीचे से एक फोर्स लगता है जिसको आपने पढ़ा होगा, जिसको हम बॉयंट फोर्स के नाम से जानते हैं। अब ये जो बॉयंट फोर्स होता है ये किसके बराबर होता है, ये वाटर डिस्प्लेस के बराबर होता है। यानी कि ये वस्तु जितना पानी डिस्प्लेस करेगा उस बर्तन के अंदर आने के लिए उतना ही उस पर बाइंड फोर्स लगेगा। यानी कि अगर इसका भार अब 100 रह गया है तो नीचे से बाइंड फोर्स कितना लग रहा होगा, अभी यहाँ पे नीचे से बाइंड फोर्स 50 लग रहा होगा। तो ये जो 50 वाला जो फोर्स था वो यहाँ पे इस तरीके से बैलेंस हो गया। और सेम यही चीज़ आपका दूसरे केस में होगा।
कि दूसरे जो लिक्विड है उसमें अगर भार 95 दिखा रहा है, इसका मतलब ये है कि बाइंड फोर्स नीचे से कितना लग रहा है, बाइंड फोर्स नीचे से 55 लग रहा है। अब ये जो बॉइंट फोर्स होता है ये क्या होता है, जैसा कि मैंने कहा ये आपका वाटर डिस्प्लेस यानी कि कितना वाटर डिस्प्लेस होगा उस पर निर्भर करेगा। और जैसे ही ये जो ऑब्जेक्ट था जो डेढ़ सौ न्यूटन का था वो आपका इन कंटेनर के अंदर डाला गया, यानी कि लिक्विड ए और लिक्विड बी के अंदर जब ये डाला गया तो सिंपल सी बात है कि उन्होंने पानी डिस्प्लेस किया और पानी कितना डिस्प्लेस किया वही उस पर बाइंड फोर्स लगा। अब जरा ऑप्शंस को हम पढ़ते हैं। यहाँ पे बोल रखा है कि density of liquid B is greater than density of liquid A. अब जो घनत्व है यहाँ पे जो लिक्विड बी का ए से ज़्यादा है। अब ये कैसे कह सकते हैं, क्योंकि बाइंड फोर्स भी इसमें कितना लग रहा है, यहाँ पे लग रहा है 55 और यहाँ पे लग रहा है 50, तो ये वाला स्टेटमेंट यहाँ पे हो जाएगा सही। अब यहाँ पे बोल रखा है the force acting on the object in liquid B, ये आपका सॉरी बाइंड फोर्स जो लग रहा है लिक्विड बी में लिक्विड ए से ज़्यादा है, तो देखिए यहाँ पे 55 यहाँ पे 50, तो ये भी आपका सही है। अब अगला यहाँ पे स्टेटमेंट क्या बोल रहा है, अगले स्टेटमेंट में बोल रखा है an object that float in A will surely float in B, यानी कि ऐसा वस्तु, यानी कि वो जो वस्तु हमने डाला है वो वो वस्तु अगर लिक्विड ए में फ्लोट कर रहा है तो वो लिक्विड बी में फ्लोट करेगा। क्यों? क्योंकि उसकी तो बाइंड फोर्स ए से ज़्यादा है, यानी कि लिक्विड बी का बाइंड फोर्स, जिसका बाइंड फोर्स ज़्यादा होता है, ये कॉन्सेप्ट समझिएगा, जिसका बॉइंट फोर्स ज़्यादा होता है उसमें पानी जो है वो तैरता है। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे तीसरे स्टेटमेंट में ये बोल रहे हैं कि जो वस्तु लिक्विड ए में तैरेगी वो बी में भी तैरेगी, क्योंकि इसका बाइंड फोर्स यहाँ पे ज़्यादा है। तो यहाँ हम कह सकते हैं कि तीनों ही स्टेटमेंट जो है यहाँ पे करेक्ट हो जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे आप इसी क्वेश्चन को हिंदी में भी देख सकते हैं। जो यहाँ पे जो वायु में वस्तु का भार है वो डेढ़ सौ न्यूटन दे रखा है और द्रव्य ए में वस्तु का भार जो है वो सौ न्यूटन रह गया। तो यहाँ पर ये जो गैप आया ये किसकी वजह से आया, बॉइंट फोर्स की वजह से आया, जो कि कितने का था, पचास न्यूटन का। और जो यहाँ पे हवा और द्रव्य दूसरे में जो गैप आया वो था आपका 55 न्यूटन का, वो भी बॉइंट फोर्स की वजह से आया। और इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है आ जाएगा आपका थर्ड ऑप्शन। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। अब यहाँ पे हमें क्या बोल रखा है, असर्शन रीजन दे रखे हैं, जरा ध्यान से हमें देखना है। असर्शन रीजन के अंदर हम लोगों को क्या बोल रखा है कि जो शुगर सॉल्यूशन है वो आपका गुड कंडक्टर होता है इलेक्ट्रिसिटी का। तो देखिए जब मैंने इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर आपके साथ डिस्कस किया था, मैंने बताया था कि कौन-कौन से आपके गुड कंडक्टर होते हैं, कौन-कौन से आपके पुअर कंडक्टर होते हैं। तो मैंने पुअर कंडक्टर में शुगर का एग्जाम्पल दिया था कि चीनी जो होती है वो यहाँ पे विलयन विद्युत की सुचालक नहीं होती, कुचालक होती है। तो ये यहाँ पे हो गया गलत। और कुचालक क्यों होती है, क्यों? क्योंकि ये अपने आयंस जो है वो डिसोसिएट नहीं करती। सिंपल सी बात है, जो अपने आयंस पानी में रिलीज कर दे वो आपके सुचालक यानी कि कंडक्टर है।
और जो रिलीज ना करे वो कुचालक। तो सिंपल सी बात है कि यहाँ पे अजर्शन तो गलत दे रखा है पर रीज़न सही दे रखा है। इस हिसाब से यहाँ पे कौन सा स्टेटमेंट सही होगा, यहाँ पर फोर्थ जो स्टेटमेंट है वो सही होगा। यहाँ मैं एक छोटी सी एक कोशिश कर रही हूँ कि आप लोगों को एक आइडिया लगे कि जो डायरेक्ट क्वेश्चन है उनको छोड़कर किस तरीके के आपके क्वेश्चंस को थोड़ा सा ट्विस्ट किया जा सकता है। अगर आप सभी ऑप्शंस को लॉजिकली पढ़ेंगे तो कुछ भी टफ नहीं है, बट थोड़ा सा आपको डिटेल में जाना होगा ताकि आप इन सब चीज़ों को अच्छे से समझ सकें। अब अगला क्वेश्चन है, which of the following, which one of the following correctly describe a symbiotic relationship between two organism. ये जो यहाँ पे सहजीवी संबंध होता है इसके बारे में बात की गई है। सहजीवी संबंध जो होता है वो जानवरों में इस तरीके से दिखाया जाता है कि दोनों जानवर एक दूसरे से बेनिफिट लेते हैं, एक उनसे आवास लेता है यानी कि शेल्टर लेता है, एक उनसे फूड लेता है। तो इस तरीके का सिम्बायोटिक रिलेशन होता है। अब यहाँ पे क्या बोल रखा है, species of living organism live and feed on dead and decaying organism. तो देखिए डेड एंड डिकेइंग ऑर्गेनिज्म के लिए तो हम यहाँ पे सेप्रोट्रॉप टर्म यूज़ करते हैं, तो ये यहाँ पे गलत हो जाएगा। One species of organism benefit at the expense of other. अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है कि जियो में एक जो जीव होगा वो दूसरों के से लाभ उठाएगा, सिर्फ एक ही उठा लाभ नहीं उठाएगा, दोनों ही उठाते हैं, इसीलिए सिम्बायोटिक यानी कि सहजीवी संबंध इसे बोला जाता है। अब यहाँ पे अगर आप तीसरा ऑप्शन को देखते हैं तो तीसरा ऑप्शन में बोल रखा है कि two species of organism derive benefit from each other. ये यहाँ पे सही है कि दो यहाँ पे जो यहाँ स्पीसीज होती हैं वो एक दूसरे से लाभ उठाती हैं। और यहाँ पे अगर हम देखें तो लास्ट ऑप्शन में तीन स्पीसीज की बात की है, तीन स्पीसीज यहाँ पे इंक्लूड नहीं होती। जो सिम्बायोटिक रिलेशन होता है, सहजीवी संबंध होता है, वो दो यहाँ पे जीवों के बीच में देखने को मिलता है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे हम डिस्कस करते हैं जिसके अंदर ये बोल रखा है which of the following condition will be helpful in liquefaction of gases. अब ये लिक्विफिकेशन ऑफ गैसेस का मतलब क्या है कि आप गैसेस को लिक्विफाइड कर रहे हो। अब ये लिक्विफाई करने का मतलब क्या है, अब जैसे कि यहाँ पर जैसे आप एक गैस लेते हो यहाँ पे एलपीजी, जिसे आप लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस के नाम से जानते हो, और ये जो एलपीजी होता है इसको आप सिलेंडर में क्या करते हो, फिल करते हो। अब ये सिलेंडर में आपने फिल किया, उसको लिक्विफाइड करा और जैसे ही वो बाहर आएगी वो एयर के कांटेक्ट में आके वो जलने लग जाएगी। सिंपल सा ये कॉन्सेप्ट होता है। अब एलपीजी की अगर हम बात करें तो लिक्विफिकेशन के लिए क्या कंडीशन यहाँ पे ज़रूरी है। सबसे पहले तो अगर उसे एक सिलेंडर में भरना है तो प्रेशर यहाँ पे आपका कम नहीं हो सकता, तो प्रेशर तो ज़्यादा होना चाहिए। अब प्रेशर कम नहीं हो सकता, तो क्योंकि अगर आपको उसे फिल करना है एक छोटी सी जगह में तो आपको दाब तो ज़्यादा लगाना पड़ेगा। तो ये दोनों ऑप्शन तो यहाँ पे हो नहीं सकते। और एक और चीज़ आपको पता होनी चाहिए, लिक्विफिकेशन के लिए हमें टेम्परेचर को कम रखना पड़ता है और प्रेशर को यहाँ पे ज़्यादा रखना पड़ता है। तो ये दो कंडीशन आपको यहाँ पे याद करनी पड़ेगी अच्छे से कि हम टेम्परेचर को कम रखते हैं और प्रेशर को ज़्यादा। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन हम यहाँ पे देखते हैं। अब देखिए ये भी असर्शन रीज़न का क्वेश्चन पूछ रखा है जिसमें हम लोगों को पॉलिएस्टर के बारे में बता रखा है। पॉलिएस्टर के जो कपड़े होते हैं वे जल्दी सूख जाते हैं, कॉटन के कंपैरिजन में जल्दी सूख जाते हैं, ये बता रखा है। अब इसका कारण क्या बता रखा है कि जो सिंथेटिक फाइबर होता है ये कम पानी एब्जॉर्ब करता है और जो कम पानी एब्जॉर्ब करेगा उसमें से जल्दी वाष्पीकरण होगा और जल्दी वो चीज़ सूख जाएगी। तो यहाँ पर हम कहेंगे कि दोनों ही चीज़ सही है और यहाँ पे करेक्ट एक्सप्लेनेशन जो है वो चल रहा है। I hope ये क्वेश्चन आपको यहाँ पे क्लियर हुआ होगा। इस हिसाब से इस क्वेश्चन का जो आपका करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका फर्स्ट ऑप्शन। इसके अलावा अब मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करती हूँ। तो देखिए जो सेपरेशन के अलग-अलग टेक्निक है उससे रिलेटेड ये क्वेश्चन दे रखा है और उससे रिलेटेड ये जो क्वेश्चन दे रखा है उसके अंदर हम लोगों को अब मैच करना है। मैंने एक सेशन दिया था जल्दी ही इसी, अ, सेशन से जस्ट दो सेशन पहले, जिसमें मैंने सेंट्रीफ्यूगेशन बताया था। सेंट्रीफ्यूगेशन में आप जो हल्की चीज़ होती है लाइक क्रीम, उसको आप मिल्क वगैरह से सेपरेट करते हैं। तो क्रीम फ्रॉम कर्ड आपको यहाँ पे मिल गया, तो यहाँ पे डी का होगा सेकंड ऑप्शन। तो देखिए डी का सेकंड जिस जिस ऑप्शन में दे रखा है वो इस क्वेश्चन का आंसर हो सकता है। तो ऐसे ऑप्शंस आप फटाफट एलिमिनेट करिए, जितने आप ऑप्शंस एलिमिनेट करेंगे उतने जल्दी आप सही आंसर तक पहुँचेंगे। अ, रेत और पानी को तो हम, अ, यहाँ पे वाष्पीकरण से अलग करते हैं, जो कि लवण और जल होता है, इसको आप वाष्पीकरण से अलग करते हैं। तो सी का क्या होगा, फर्स्ट होगा। तो देखिए सी का फर्स्ट जिसमें नहीं दे रखा उसको भी आप साथ में यहाँ पे अलग कर सकते हैं। इसके अलावा हम लोगों को यहाँ पे अगला दे रखा है एक फिल्ट्रेशन और एक दे रखा है यहाँ पे सब्लिमेशन। और अगर हम यहाँ पे आयोडीन और सैंड की बात करें तो देखिए आयोडीन और सैंड को जो सेपरेशन का तरीका हम यूज़ करते हैं उसमें हम यूज़ करते हैं सब्लिमेशन, जिसमें आयोडीन जो होता है ये सबलाइम हो जाता है, ये उड़ जाता है, जबकि सैंड जो है वो आपको नीचे मिल जाती है। तो इस हिसाब से अगर आप कॉम्बिनेशन देखते हैं तो यहाँ पे फर्स्ट कॉम्बिनेशन जो है वो करेक्ट बैठेगा। अब मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करती हूँ। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों को क्या बोल रखा है, यहाँ पे आप लोगों को बाइंड फोर्स का फिर से एक और क्वेश्चन यहाँ पे दे रखा है। और क्वेश्चन को अगर आप पढ़ते हैं तो यहाँ पे आपको कई सारी चीज़ें मिलेंगी जो कि आपको देखना है, और एक बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट मैं यहाँ पे आपको क्लियर करते जाऊँगी।
तो देखिए यहाँ पे बोल रखा है कि तीन आइडेंटिकल साइज के ब्लॉक हैं, किस किस के, लेड के, एल्यूमिनियम के और जिंक के, जिसको पानी के अंदर डुबाया गया है। और यहाँ पे हमें बताया गया है कि रूम टेम्परेचर पे अगर हम एल्यूमिनियम का घनत्व देखें तो इसका घनत्व कितना है, इसका घनत्व आपको देखने को मिलेगा 2.7। लेड का अगर हम घनत्व देखें तो 11.29 और जिंक का घनत्व देखें तो 7.13 हमें दे रखा है। अब यहाँ पे बोल रखा है कि अगर हम यहाँ पे जो बाइंड फोर्स है लेड का उसे बी एफ लेड मान लें और इसके अलावा एल्यूमिनियम के बाइंड फोर्स को बी एफ एल्यूमिनियम मान लें और बाइंड फोर्स यहाँ पे जिंक का बी एफ जिंक मान लें, तो हम इसे किस तरीके से कंपेयर करें। अब देखिए यहाँ पर इस क्वेश्चन को देख के आपके माइंड में कई सारे फॉर्मूले जो हैं साथ में आ गए होंगे, बट आपको कोई फॉर्मूला नहीं लगाना, आपको एक कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए कि ये जो बाइंड फोर्स होता है किसी भी चीज़ का किस पर निर्भर करता है। तो बाइंड फोर्स जो है ये डिपेंड करता है आपका वॉल्यूम पर, यानी कि कितना पानी जो है डिस्प्लेस हुआ है। मैं बार बार बोलती हूँ बाइंड फोर्स निकलता है यहाँ पे weight of weight of water displace, यानी कि कितना पानी जो है वो डिस्प्लेस किया गया है, और कितना पानी डिस्प्लेस किया जाएगा वो उसके वॉल्यूम पर, आयतन पर डिपेंड करेगा। और अगर हम इस क्वेश्चन में देखें तो यहाँ पर जो तीनों बॉक्स हैं वो तो आइडेंटिकल हैं। अगर तीनों बॉक्स यहाँ पे आइडेंटिकल हैं तो तीनों बॉक्स का आयतन जो होगा वो बराबर होगा, वॉल्यूम जो होगा वो बराबर होगा। तो ऐसे केस में बाइंड फोर्स जो है तीनों में आपका बराबर लगेगा। और इस क्वेश्चन में डेंसिटी बस हमें कंफ्यूज करने के लिए दिया गया था, इसका कोई दूर दूर तक लेना देना नहीं था। मैंने क्या बोला कि बाइंड फोर्स किस पर निर्भर करेगा, वॉल्यूम पर निर्भर करेगा कि कितना पानी डिस्प्लेस किया गया है और कितना पानी डिस्प्लेस किया गया है। और यहाँ पे हमें बता रखा है तीन आइडेंटिकल बॉक्स है पहले लाइन में, तो बाइंड फोर्स तीनों में बराबर लगेगा। अब मैं आपके साथ यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करती हूँ, मैग्नेट चैप्टर का क्वेश्चन है। अब देखिए इस चैप्टर के क्वेश्चन को अगर हम देखें तो यहाँ पे बोल रखा है a magnet is cut into four equal pieces, four equal parts length wise. अब देखिए यहाँ पे एक मैग्नेट मान के चलिए, इस मैग्नेट को मैं यहाँ पे लेंथ वाइज, लेंथ वाइज मतलब इस तरीके से चार भागों में यहाँ पे काट देती हूँ। अब यहाँ पे बोल रखा है what will be the pole strength of new piece compare to the pole strength of the original, यानी कि जो इनके को नए टुकड़े आपके तैयार हुए हैं उनके जो ध्रुव शक्ति की तुलना इनके मूल चुंबक के ध्रुव शक्ति की तुलना में किस प्रकार होगा, ये पूछ रखा है। तो देखिए यहाँ पर अगर मैं पोल स्ट्रेंथ की बात करूँ, मैंने जब मैग्नेट चैप्टर आपके साथ डिस्कस किया था मैंने बताया था पोल स्ट्रेंथ सबसे ज़्यादा कहाँ होता है, इन जगह पर होता है।
सिंपल सी बात है। और अगर आप देखें तो एक मूल चुंबक, एक ओरिजिनल चुंबक से जो नए चुंबक बनाए गए हैं वो अब यहाँ पे पतले हो गए हैं, तो इनका पोल स्ट्रेंथ जो है वो भी कम हो जाएगा। और अगर हम एक यहाँ पे नए वाले चुंबक की बात करें और पुराने वाले चुंबक की बात करें तो यहाँ पर वो कितना हो जाएगा, एक चौथाई हो जाएगा। क्यों एक चौथाई होगा? क्योंकि इसे चार भागों में बांटा गया है, यानी कि जो प्रत्येक नए टुकड़े आपके बनेंगे, यानी कि जो ईच न्यू पीसेस बनेंगे, उनका जो पोल स्ट्रेंथ होगा वो वन बाई फोर्थ हो जाएगा ओरिजिनल के, क्योंकि इन्हें लेंथ वाइज इस तरीके से काटा गया है। फॉर एग्जाम्पल अगर यही क्वेश्चन इस तरीके से बनाते कि एक मैग्नेट को हम लोग इस तरीके से वर्टिकली काट रहे हैं, अगर वर्टिकली काटते तो इसके लेंथ में फ़र्क पड़ता, पर पोल स्ट्रेंथ जो होता वो यहाँ पे सेम रहता। तो ये चीज़ें आपको पता होनी चाहिए कि आप किस तरीके से उस चीज़ को काट रहे हो। यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका सेकेंड ऑप्शन। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन को यहाँ पे डिस्कस करते हैं, जिसमें हम लोगों का जो यहाँ पे फिजिकल चेंज, केमिकल चेंज से रिलेटेड क्वेश्चन यहाँ पे दे रखा है। अब दे रख, अब यहाँ पे बोल रखा है मेल्टिंग ऑफ बटर। सबसे पहले आप क्या कर रहे हो, एक मक्खन को पिघला रहे हो, ये एक रासायनिक और रिवर्सिबल परिवर्तन है। अब देखिए यहाँ पे अगर हम देखें तो अगर आप एक जो आपका बटर है, अगर आपने गर्मियों में फ्रिज के बाहर निकाला तो वो मेल्ट हो जाता है, पिघल जाता है, उस पेपर में पूरा लग जाता है। पर अगर हम दोबारा उसे फ्रिज में रख दें तो वो दोबारा क्या हो जाएगा, फ्रीज हो जाएगा, दोबारा जम जाएगा। यानी कि ये केमिकल चेंज तो नहीं है, तो ये स्टेटमेंट तो यहाँ पे हो गई गलत। अब अगला यहाँ पे देखें तो crystallization of sugar is a physical change, ये यहाँ तक सही है कि चीनी का जो हम क्रिस्टलाइजेशन करते हैं ये भौतिक परिवर्तन होता है, बट ये आपका इरिवर्सिबल नहीं है, ये भी आपका रिवर्सिबल है। तो यहाँ पर इस वजह से ये स्टेटमेंट भी गलत हो जाती है। अब अगला है वेपराइजेशन ऑफ आयोडीन। वेपराइजेशन जब आप उसका भाप बनाते हैं ये एक फिजिकल चेंज है, ये स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका फोर्थ ऑप्शन, यानी कि केवल सी जो है यहाँ पे करेक्ट आंसर है। इसके अलावा अब हम यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। तो देखिए जो आप लोगों का हमने यहाँ पे conservation of plant and animal chapter किया था उससे रिलेटेड ये क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है। एक होता आपका जू और एक होता आपका वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। तो देखिए जू और वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में फ़र्क क्या है। जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होती है, मान के चलिए कि एक स्पेसिफिक एरिया है, एक कोई फिक्स एरिया है, वहाँ पर हम लोगों को कुछ स्पेशल यहाँ पे जानवर मिले, तो हम उस एरिया को क्या करते हैं, उस एरिया में हम कोई चेंजेस नहीं करते, बस उसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हम मान लेते हैं। तो यानी कि ये आपका आर्टिफिशियल हैबिटेट नहीं है, ये आपका नेचुरल हैबिटेट है। तो ये वाला ऑप्शन तो हो गया गलत।
इसके अलावा ज़ू में हम क्या करते हैं, अलग-अलग जगह से जानवरों को लेके आते हैं और एक जगह पर फिक्स कर देते हैं, तो इस तरीके से बनता है ज़ू। और अगर हम एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करें तो कई कई जंगलों को भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर रखा गया है, कई कई पूरे पूरे जंगल को हम लोग वाइल्ड लाइफ सेंचुरी बोलते हैं। तो यहाँ पर आपको दोनों में डिफरेंस पता होना चाहिए। सबसे पहले हमें सेकेंड ऑप्शन तो यहाँ पे कट गया कि ये नहीं है। अब यहाँ पे बोल रखा है a wildlife sanctuary house the animal that are found locally in the area where a zoo animal brought from, uh, from all over the India are kept. अब पहले ऑप्शन में बोल रखा है जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी होता है उसमें जो स्थानिक क्षेत्र में जो यहाँ पे जंतु पाए जाते हैं उनको रखा जाता है, मतलब उन्हीं को मान लेते हैं। और जबकि जो ज़ू होता है वहाँ पे दुनिया के अलग-अलग जगह से जानवर को लेके आते हैं। यही चीज़ मैंने अभी परिभाषा बताई, इसकी डेफिनेशन बताई। अब अगला यहाँ पे hunting and poaching is prohibited in zoo, यानी कि ये तो मना है शिकार करना, पर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में कर सकते हैं, तो ये तो बिल्कुल ही नेगेटिव चला गया। अब अगला यहाँ पे है कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो होती है ये स्मॉल एरिया में होती है, ये स्मॉल एरिया में नहीं होती, कई कई जंगलों को भी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के अंदर रखा गया है, तो ये भी गलत है। यहाँ पर जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका पहला ऑप्शन, जो कि आप लोगों को ये बताता है कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में उसी जगह के जो एनिमल हैं उन्हें उसी हैबिटेट में रखने दिया जाता है, जबकि जो ज़ू होता है उसमें अलग-अलग जगह से जानवरों को लाया जाता है। यहाँ पे फर्स्ट जो ऑप्शन होगा ये करेक्ट आंसर है। अब हम यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करते हैं, जिसके अंदर हम लोगों को क्या बोल रखा है। इस क्वेश्चन में बोल रखा है कि अ स्मॉल एल्यूमिनियम रॉड, एक छोटी एल्यूमिनियम रॉड है जो कि पाँच सेंटीमीटर और दस सेंटी, पाँच सेंटीमीटर इंटू दस सेंटीमीटर की है, उसको पानी में हमने डाला तो वो पानी में यहाँ पे डूब गई। अब हम लोगों को यहाँ पे बोल रखा है कि ये जो स्मॉल एल्यूमिनियम है इसको हम कैसा एक शेप दें जो कि उसमें फ्लोट करेगा। तो सिंपल सी बात है कि आप लोगों ने पढ़ा होगा कि जो आप लोगों की फ़िश होती हैं या फिर जो हमारी बोट होती है, जो हमारे बोट होते हैं, इसके अलावा जो हमारे एयरप्लेन होते हैं, वे आपके कहीं ना कहीं तैर कैसे पाते हैं, मतलब, अ, एयरप्लेन तो तैरता नहीं है, मतलब फ़िश और बोट कैसे तैरते हैं, क्योंकि उनकी शेप जो है हम स्ट्रीमलाइन शेप का बनाते हैं। सिंपल सी बात है, यहाँ पे बोल रखा है adding more water to the container, यानी कि और पानी डालो वो तैरने लग जाएगी, ऐसा नहीं है वो डूब गई तो डूब गई, तो ये वाला ऑप्शन तो सही नहीं है। बट अगर हम उस रॉड को, जो एल्यूमिनियम की रॉड है जिसको हम पानी में पहले डाल रहे थे, उसका शेप हम अगर बोट की शेप में कन्वर्ट कर दें तो वो ज़्यादा पानी डिस्प्लेस करेगी। और जैसे कि मैंने अभी बाइंड फोर्स का पहले कॉन्सेप्ट बताया आपको, बाइंड फोर्स होता है आपका किसी भी चीज़ को ऊपर की तरफ धक्का देता है, तभी वो चीज़ क्या करती है, तभी वो चीज़ आपकी तैरती है। और ये तब धक्का देता है जब वेट ऑफ वाटर डिस्प्लेस ज़्यादा हो।
वेट ऑफ वाटर डिस्प्लेस, यानी कि पानी जो ज़्यादा निकले, और पानी तब ज़्यादा निकलेगा जब एरिया ज़्यादा घिरेगा। तो आप शेप क्या कर दो, उसकी बोट की शेप की कर दो। तो यहाँ पे ओनली बी जो है ये करेक्ट आंसर होगा। अब हम यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करते हैं, जिसके अंदर बोल रखा है which of the following is not a straight line graph. इनमें से कौन सा एक स्ट्रेट लाइन ग्राफ नहीं है। कई बारी आपका ये क्वेश्चन आप लोगों का ना अलग-अलग तरीके से 8 से 10 बार सीटेट के एग्जाम में पूछा गया है। ये क्वेश्चन अभी मैं आप लोगों के साथ ऑनलाइन एग्जाम के क्वेश्चंस में से डिस्कस कर रही हूँ। बाकी ये क्वेश्चन आपको 2023 में भी मिल जाएगा, 2016 में, उससे पहले 2012 में, यहाँ पे अलग-अलग शिफ्ट में इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है और यही ऑप्शन आपके घूम फिर के पूछते हैं। अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है डिस्टेंस टाइम ग्राफ जो होगा उसमें जो आपका यूनिफॉर्मली एक्सेलरेटेड ऑब्जेक्ट, सबसे पहले तो आपको इस चीज़ को स्टार मार्क करना है कि डिस्टेंस टाइम ग्राफ में एक्सेलरेशन का काम नहीं है, मींस यूनिफॉर्म एक्सेलरेटेड चीज़ें नहीं होती। यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का ग्राफ अगर आपको डिस्टेंस टाइम ग्राफ में बनाना है तो वो कर्व लाइन होता है, वे कभी भी स्ट्रेट लाइन नहीं होता है। ये मैंने आप लोगों के साथ सेशन में भी बार-बार इस पॉइंट को हाईलाइट किया था कि आपके एग्जामिनर इस चीज़ को पूछते हैं, क्योंकि हम लोग ना यहाँ पे यूनिफॉर्म वर्ड को देख लेते हैं। हम लोग यहाँ पे क्या देखते हैं कि समान शब्द को देख के हमें लगता है यूनिफॉर्म मतलब स्ट्रेट, तो हम लोग फटाफट टिक लगाते हैं। अगर यही चीज़ आपकी किस में होती, यही चीज़ आपकी जैसे फोर्थ ऑप्शन पूछ लिया है कि जो वेलोसिटी टाइम ग्राफ आपका यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन का बनाओ तब आपका ये स्ट्रेट लाइन का बनेगा। यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन जो है आपका वेलोसिटी टाइम ग्राफ में स्ट्रेट लाइन का होता है, डिस्टेंस टाइम ग्राफ में स्ट्रेट लाइन का नहीं होता। बाकी सारे ग्राफ आपके स्ट्रेट होंगे, बस ये जो फर्स्ट वाला ग्राफ है ये आपका स्ट्रेट नहीं होगा। इसके अलावा आप नोटिस कर रहे होंगे कि मैंने अभी आप लोगों के साथ कोई न्यूमेरिकल डिस्कस नहीं किया। अभी मैंने कुछ टाइम पहले, लगभग 2 हफ्ते पहले आप लोगों के साथ एक फ़िज़िक्स का मैराथन लिया था और वो जो फ़िज़िक्स का मैराथन था वो तो लगभग 3.5 घंटे का था और उस सेशन के अंदर मैंने कोशिश की है कि फ़िज़िक्स के सभी क्वेश्चन मैं यहाँ पे डिस्कस कर पाऊँ जितने ज़्यादा मुझे मिले। तो अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी तो जो साइंस की प्लेलिस्ट है उसमें सबसे टॉप वीडियो आप लोगों को मिल जाएगी। इनफैक्ट आज की वीडियो उससे ऊपर लगा दूंगी, उससे जस्ट नीचे आपको वो वीडियो मिल जाएगी। तो 3.5 घंटे की वीडियो है, आप उसे पार्ट्स में भी देख सकते हैं ताकि आपके कॉन्सेप्ट जो है वो क्लियर हो। अब देखिए अगला यहाँ पे क्वेश्चन है, which of the following property does an electros-, electroscope make use to test whatever an object carrying charge और नॉट। अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है कि uh, किसी भी वस्तु में यहाँ पे चार्ज है या नहीं है, इस प्रॉपर्टी को समझाने के लिए जो इलेक्ट्रोस्कोप होता है वो आपका कौन मतलब किस तरीके से टेस्ट करेगा कि किसी भी ऑब्जेक्ट में चार्ज है या नहीं है। तो देखिए ये आ, इसके अंदर जो करंट फ्लो करता है वे आपका इलेक्ट्रोस्टैटिक करंट जो है वो फ्लो करता है। और इसके लिए हम क्या करते हैं, इसके लिए हम यहाँ पे ये देखते हैं कि जो लाइक चार्ज है वो आपके एक दूसरे को रिपेल करे या नहीं करे। यानी कि सिंपल सी बात है कि हम इलेक्ट्रोस्कोप, आपने एक्टिविटी भी देखी होगी कि इसके पास अगर लाइक चार्ज आएगा तो वो क्या करेगा, रिपेल करेगा। तो इस तरीके से हम टेस्ट करते हैं कि उस ऑब्जेक्ट में चार्ज है या नहीं है। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर है ये एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन था, इस वजह से मैंने यहाँ पे आप लोगों के लिए इंक्लूड किया। इसके अलावा बाकी जो ऑप्शन है वो करेक्ट नहीं है। साथ ही साथ नेक्स्ट क्वेश्चन जो है मेटल नॉन मेटल का आप लोगों का लिया हुआ है। इसमें कई सारी प्रॉपर्टी जो है वो आपकी क्लियर होती है और साथ ही साथ ये जो डी ऑप्शन है इसमें आप नॉन मेटल वर्ड कर दीजिएगा, क्योंकि अगर आप मेटल करेंगे तो दो ऑप्शन यहाँ पे आपको सही मिलेंगे। अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है a metal that are not ductile at room temperature. तो देखिए अगर आपको पता नहीं है तो भी आप ये चीज़ कर सकते हैं कि ग्रेफाइट आपका मेटल नहीं है, फॉस्फोरस आपका मेटल नहीं है, इसके अलावा आयोडीन आपका मेटल नहीं है, तो दो ही यहाँ पे बच गए। और जो करेक्ट आंसर है वो है जिंक। जिंक जो होता है वो नॉन डक्टाइल होता है। इसके अलावा a non metal that is good conductor of electricity, कौन सा ऐसा नॉन मेटल है जो कि आपका गुड कंडक्टर है यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी, इलेक्ट्रिसिटी का, ये हमसे पूछ रखा है। तो देखिए यहाँ पर अगर हम कंपेयर करें तो जैसे कि मैंने कहा कि एक ऐसा नॉन एक ऐसा मेटल जो कि आपका नॉन डक्टाइल होता है वे तो क्या है आपका, वे तो आपका है जिंक। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे देखें कि गुड कंडक्टर कौन से होते हैं तो वो है आपका ग्रेफाइट। इसके अलावा नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे बोल रखा a metal that is soft and can be cut with knife, तो इसका एग्जाम्पल क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा आपका सोडियम। सोडियम और पोटेशियम ज़्यादा रिएक्टिव भी होते हैं, उसको हम केरोसिन बॉटल के अंदर डिप करके रखते हैं। इसके अलावा एक ऐसा नॉन मेटल जो कि एयर में फायर कैच कर लेता है, ये होता है आपका फॉस्फोरस, और इसको हम किस में स्टोर करके रखते हैं, इसको हम यहाँ पे पानी के अंदर स्टोर करके रखते हैं। एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपको पता होना चाहिए। और एक लश्चरस नॉन मेटल होता है आपका आयोडीन। तो ई का क्या होना चाहिए, ई का होना चाहिए फोर, तो इस हिसाब से दो ऑप्शन मेरे यहाँ पे कट गए। साथ ही साथ अगर हम यहाँ पे देखें तो बी का क्या होना चाहिए, बी का होना चाहिए फर्स्ट, जो कि आपको सेकंड ऑप्शन में दे रखा है। तो इस हिसाब से जो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है आपका सेकंड ऑप्शन। यहाँ पे आप लोगों के कॉन्सेप्ट भी जो हैं वो आपके क्लियर होते चले जाएंगे। अब देखिए डिफ्यूजन से रिलेटेड एक क्वेश्चन दे रखा है जिसके अंदर बोल रखा है read the following statement carefully and select the correct option, यानी कि इन्हें ध्यानपूर्वक पढ़िए और सही विकल्प का हमें चयन करना है। अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है gas diffuse very fast into other gases. अब देखिए यहाँ पे आप इस चीज़ को कंपेयर कर सकते हैं परफ्यूम से। अगर किसी और रूम में किसी पर्सन ने परफ्यूम भी लगाया है तो उसकी स्मेल आपको आ जाती है। क्यों? क्योंकि परफ्यूम जो है वो एयर के साथ डिफ्यूज़ होकर आपके पास पहुंच जाता है। तो सिंपल सी बात है, ये स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। इसके अलावा गैस पार्टिकल आपके हाई स्पीड से मूव कर पाते हैं। क्यों मूव करते हैं? क्यों? क्योंकि इनके बीच में जो इंटरमॉलिक्यूलर स्पेस होता है वे बहुत ज़्यादा होता है और इस वजह से ये मूव भी कर पा रहे हैं और मूव करने के की वजह से ये दूर दूर तक पहुंच पा रहे हैं। तो ये दोनों चीज़ें आपकी यहाँ पे करेक्ट हो जाती हैं। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका फर्स्ट ऑप्शन। अब मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करूंगी, जिसके अंदर ये बोल रखा है कि एक रूम टेम्परेचर में अगर आप देखें तो जो फ्रेश वाटर है उसका घनत्व कितना दे रखा है, एक दे रखा है, और जो सनफ्लावर ऑयल है उसका घनत्व दे रखा है 0.92 और आपको अल्कोहल का घनत्व दे रखा है 0.8। तो इस तरीके से आपको डेंसिटी जो है यहाँ पे दे रखी है। और आपको इस क्वेश्चन में करना क्या है, इस क्वेश्चन में ये बताना है कि ऐसे वस्तु जो अल्कोहल में फ्लोट करेंगे वो सनफ्लावर ऑयल में फ्लोट करेंगे या नहीं करेंगे, और ऐसे वस्तु जो सनफ्लावर ऑयल में फ्लोट करेंगे वो फ्रेश वाटर में फ्लोट करेंगे या नहीं करेंगे। तो इस तरीके से आपको चीज़ें यहाँ पे दे रखी है। तो देखिए डेंसिटी जो होती है वे आपका बताती है मास अपॉन वॉल्यूम, यानी कि किसी भी वस्तु का मास डिवाइडेड बाय वॉल्यूम। तो सिंपल सी बात है कि डेंसिटी और जो वॉल्यूम होगा ये आपके डायरेक्ट प्रोपोर्शनल होते हैं। अब यहाँ पे अगर हम एक एक चीज़ को कंपेयर करें, तीनों ऑप्शन को यहाँ पे कंपेयर करें, तो देखिए यहाँ पे बोल रखा है an object that float in alcohol. तो अल्कोहल का घनत्व कितना है, अल्कोहल का घनत्व है 0.8 और will surely float in sunflower oil, तो वो सनफ्लावर ऑयल में श्योरली फ्लोट करेगी। तो देखिए यहाँ पे अगर हम दोनों चीज़ों को कंपेयर करें तो यहाँ पे हमें दिख रहा है कि एक का घनत्व है 0.1 और एक का घनत्व है 0.92। तो देखिए यहाँ पे अगर कोई ऑब्जेक्ट कम घनत्व वाली चीज़ में आपका फ्लोट कर रहा है तो वो ज़्यादा घनत्व वाली चीज़ों में भी फ्लोट करेगा करेगा। तो ये वाला स्टेटमेंट यहाँ पे सही हो जाता है। अगला है an object that float in sunflower oil. Sunflower oil का घनत्व कितना है, 0.9 है, और यहाँ पे बोल रखा है कि will surely float in fresh water. Fresh water का घनत्व कितना है, एक है। तो देखिए जो 0.9 वाले घनत्व में फ्लोट कर रहा है तो उससे ज़्यादा वाले में भी करेगा, तो ये भी यहाँ पे सही है। अगला है an object that float in fresh water. अब फ्रेश वाटर की बात करें तो फ्रेश वाटर का घनत्व कितना है, एक है।
Will surely float in alcohol. तो अल्कोहल का घनत्व कितना है? 0.8। तो देखिए यहाँ पे कहने का मतलब क्या है कि ऐसा वस्तु जो कि एक डेंसिटी वाली वस्तु में फ्लोट कर रहा है वो 0.8 वाली में भी फ्लोट करेगा। तो देखिए यहाँ पर इससे पहले और भी चीज़ें आ जाती है, जैसे कि 0.9। अगर किसी का घनत्व 0.9 है तो वो इस पे तो फ्लोट करेगा पर इस पे फ्लोट नहीं करेगा। तो ये वाला स्टेटमेंट हम श्योर नहीं हो सकते। इसी हिसाब से यहाँ पे आपका ए और बी जो स्टेटमेंट है यहाँ पे करेक्ट होगा। अब मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करती हूँ। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों के सामने जो हमारा माइक्रो ऑर्गेनिज्म का चैप्टर है उस चैप्टर से हम लोगों को यहाँ पे दे रखा है। अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है when a disease carrying microbe enter our body, अगर कोई ऐसा हम लोगों के शरीर के अंदर सूक्ष्म जीव आता है जो कि रोगवाहक होता है, द बॉडी प्रोड्यूस, हमारी बॉडी क्या प्रोड्यूस करती है, हमारी बॉडी यहाँ पे उस समय एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करती हैं जो कि उससे फाइट करने का काम करती है। यानी कि हमारी बॉडी यहाँ पे प्रतिरक्षी जो है वो यहाँ पे प्रोड्यूस करती है। तो इस हिसाब से एक ऑप्शन तो यहाँ पे हो जाता है गलत, बाकी ऑप्शंस में से हमें देखना है। Dash to fight the invader, यानी कि जो घुसपैठिया है कहीं ना कहीं उससे फाइट करने के लिए हमारा शरीर ये एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करता है। अब आगे है if dead और weakened microbe are introduce in a healthy body the body fight and kill them and producing them. अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है कि अगर कोई डेड या वीक माइक्रोब हमारे शरीर के अंदर आ गया हेल्दी बॉडी में तो हमारी बॉडी उससे फाइट करती है, उसको मार भी देती है। दिस इज़ हाउ. अब देखिए ये कैसे हमारी बॉडी करती है, ये हमारी बॉडी करती है वैक्सीन की वजह से। अब देखिए यहाँ पे आपको पता है पोलियो की वैक्सीन वगैरह बच्चों को पिलाई जाती है ताकि इन फ्यूचर अगर इसका यहाँ पे आ, हमारी बॉडी में अटैक हो इस माइक्रोब का तो हमारी बॉडी पहले से अलर्ट रहे। तो यहाँ पे वैक्सीनेशन का काम कर रही है। अब यहाँ पे आगे बोल रखा है work to prevent disease like. अब देखिए जो वैक्सीन होता है ये किस तरीके के डिजीज़ को यहाँ पे प्रिवेंट करता है, ये आपकी ट्यूबरक्लोसिस जैसे डिजीज़ को यहाँ पे प्रिवेंट करता है। तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका थर्ड ऑप्शन। यहाँ पर जो कॉम्बिनेशन है एंटीबायोटिक, वैक्सीन और ट्यूबरक्लोसिस यहाँ पे करेक्ट आंसर है। अब ये आप लोगों का क्वेश्चन जो है वो आपको मैंने एक जो टेबल डिस्कस किया था उससे भी आपका क्लियर हो जाएगा। अदरवाइज अगर आप नॉर्मल भी रीड करते हैं तो आपके दो ऑप्शंस तो यहाँ पे एलिमिनेट हो जाएंगे। अब इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों के सामने इजी और डायरेक्ट क्वेश्चन है। अब यहाँ पे बोल रखा है चार लिक्विड है, चार लिक्विड में से यहाँ पे टिक और क्रॉस दे रखे हैं, इट मीन्स इसमें बल्ब ग्लो करेगा, इसमें नहीं करेगा, इसमें नहीं करेगा, इसमें करेगा। सिंपल सी बात है कि जो डिस्टिल वाटर होता है यानी कि ए जो है उसको डिस्टिल वाटर ले रखा है, डिस्टिल वाटर में बल्ब ग्लो नहीं करेगा, क्यों? क्योंकि उसमें फ्री आयंस नहीं होते।
शुगर सॉल्यूशन आज के सेशन का शायद फर्स्ट क्वेश्चन था, नहीं फर्स्ट या सेकंड क्वेश्चन था, जिसमें शुगर सॉल्यूशन का भी एक टर्म दे रखा था और मैंने बताया था शुगर सॉल्यूशन पुअर कंडक्टर होता है, तो ये भी आपका बल्ब ग्लो नहीं करेगा। अब आप कहेंगे कर क्या रहे हो, तो देखिए ए बी सी डी दे रखा है, ए बी सी डी में पहले वाली चीज़ों को मैं मैच करके देख रही हूँ कि किसमें बल्ब ग्लो करेगा किसमें नहीं करेगा। क्वेश्चन के अनुसार इसमें बल्ब ग्लो करना चाहिए, बट यहाँ पे सेकेंड और थर्ड ऑप्शन में बल्ब ग्लो नहीं करेगा। अब यहाँ पे हमें देख गया कि कॉपर सल्फेट में बल्ब ग्लो कर सकता है क्योंकि इसमें फ्री आयंस होंगे और सॉल्ट वाटर में भी कर सकता है। अब अगर हम आगे देखें तो लिक्विड बी में बल्ब ग्लो नहीं करना चाहिए। तो देखिए यहाँ पर अगर हम इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग देखें तो कौन से केस में आपका बल्ब नहीं ग्लो करेगा ये आपको देखना है। तो सेकंड वाला अगर आप यहाँ पे देखते हो तो यहाँ पे दे रखा है आपका शुगर सॉल्यूशन और यहाँ पे दे रखा है कॉपर सल्फेट। अगर हम दोनों को देखें तो कॉपर सल्फेट में तो आपका बल्ब ग्लो नहीं कर, ग्लो करेगा, जबकि शुगर सॉल्यूशन में बल्ब ग्लो नहीं करेगा। और क्वेश्चन के अनुसार बी में बल्ब ग्लो नहीं कर रहा, तो बी में बल्ब ग्लो नहीं कर रहा, तो तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का फर्स्ट जो कॉम्बिनेशन है वही यहाँ पे सही होगा। तो इस तरीके से जब आप ऑप्शंस को एलिमिनेट करते चलते हैं तो आपकी कई सारी चीज़ यहाँ पे क्लियर होते चलती हैं। अब देखिए आगे हम लोगों को बोल रखा है कि W is a chemical substance, W एक यहाँ पे रासायनिक पदार्थ है जिसको हम यहाँ पे एंट एसिड के फॉर्म में और साथ ही साथ क्लीनिंग और बेकिंग पाउडर के फॉर्म में यहाँ पे यूज़ करते हैं। और यहाँ पे बोल रखा है कि जो एक्स केमिकल है उसका नेचर हम लोगों को यहाँ पे बता रखा है कि इसका नेचर क्या है। साथ ही साथ जब इसमें टर्मरिक डाली जाती है तो ये इसका कलर ये हो जाता है और साथ ही साथ यहाँ पे बोल रखा है इट टर्न, मतलब जब टर्मरिक में हम एक्स डालते हैं तो इसका कलर आपका ये हो जाता है। तो सिंपल सा इस तरीके से पूरी स्टोरी यहाँ पे बता रखी है। तो देखिए सबसे पहले तो आपको पता होना चाहिए कि ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट क्या चल रहा है। यहाँ पर जिस सब्सटेंस की बात कर रहे हैं, डब्ल्यू जो सब्सटेंस है जो कि क्लीनिंग में भी काम आता है, बेकिंग पाउडर में भी यूज़ होता है और एंट एसिड में भी यूज़ होता है, वह है आपका सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, जिसको आप बाइकार्बोनेट के नाम से भी जानते हैं। तो सोडियम कार्बोनेट और सोडियम हाइड्रोक्साइड यहाँ पे हो जाएगा आपका गलत, तो इन दोनों में से ही यहाँ पे सही आंसर है। अब इसके अलावा अगर हम आगे देखें तो ये जो आपका सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट है ये आपका नेचर वाइज बेसिक होता है। साथ ही साथ ये लिटमस पेपर का कलर आपका रेडिश आपका हो जाएगा क्योंकि बेसिक नेचर का है। जब इसमें बेकिंग सोडा हम ऐड करेंगे तो कॉम्बिनेशन जो आपका सही बैठेगा वो बैठेगा आपका थर्ड ऑप्शन। तो इस तरीके के क्वेश्चंस के लिए आपको प्रिपेयर रहना है अपने एग्जाम में।
कि यहाँ पर आपसे इस तरीके के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। अगला है read the following statement regarding virus. Virus के संदर्भ में आपको जो कथन है वो पढ़ने हैं। तो देखिए, वायरस जो है सबसे छोटा फ्री लिविंग माइक्रो ऑर्गेनिज्म नहीं है। सबसे छोटा free living micro organism bacteria की कैटेगरी से है, जिसको आप माइकोप्लाज्मा के नाम से जानते हैं। तो ये आपका स्टेटमेंट हो जाएगा गलत। इसके अलावा they can reproduce on their own, यानी कि ये स्वयं प्रजनन करते हैं, ये भी गलत है। अब ये, ये जो कोरोना वायरस आया था उसमें अगर किसी भी व्यक्ति को कोरोना हो जाता था तो उसको आइसोलेशन में रखते थे। क्यों रखते थे आइसोलेशन में? क्योंकि अगर उनकी बॉडी में वो माइक्रोब रहेगा, मतलब वायरस रहेगा, तो वो अपने आप ऑटोमेटिकली डिस्ट्रॉय हो जाएगा। बट अगर किसी और के कांटेक्ट में आ जाएगा तो उसको होस्ट मिल जाएगा। सिंपल सी बात है, इसको रिप्रोड्यूस करने के लिए होस्ट की रिक्वायरमेंट होती है। तो सी गलत, डी गलत, तो जिस ऑप्शन में सी और डी दे रखा है उनको काट दीजिए और इस हिसाब से आप अपने सही आंसर पे पहुंच जाएंगे, जो कि है सेकेंड ऑप्शन। I hope ये चीज़ें आपको यहाँ पे क्लियर हो रही होंगी कि हम किस तरीके से ऑप्शंस को भी एलिमिनेट कर रहे हैं और किस तरीके से इन क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं। अब अगला क्वेश्चन यहाँ पे हम लोगों को पूछ रखा है साउंड से रिलेटेड। साउंड चैप्टर में मैंने आपको डिस्कस किया था एक पॉइंट कि सॉलिड में साउंड की जो स्पीड होती है सबसे ज़्यादा होती है, फिर लिक्विड में और उसके बाद गैस में, और वैक्यूम में इसकी स्पीड होती नहीं है, वैक्यूम में ट्रैवल ही नहीं करता। अब इसी कॉन्सेप्ट से रिलेट करके हम इस क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। साउंड ट्रैवल करता है फ्रॉम वाटर टू आयरन। अगर वाटर से आयरन की तरफ जाएगा तो आयरन क्या है? आयरन आपका सॉलिड है, सॉलिड है तो उसकी स्पीड क्या होगी? इंक्रीज होगी। तो डिक्रीज वाले ऑप्शन को काट दीजिए। उसके बाद वो जाएगा एयर में। एयर मतलब यानी कि सॉलिड से अगर एयर में जा रहा है तो यानी कि डेंसिटी कम हो रही है और इस वजह से स्पीड उसकी हो जाएगी कम। तो सबसे पहले तो जब पानी से आयरन रॉड की तरफ जाएगा तब उसकी स्पीड इंक्रीज होगी। फिर आयरन रॉड से जब वो वायु की तरफ जाएगा तो उसकी गति फिर से हो जाएगी कम, और फिर एयर से वाटर की तरफ आएगा यानी कि गैस से लिक्विड की तरफ आएगा, फिर उसकी गति बढ़ेगी। तो पहले इंक्रीज, फिर डिक्रीज, फिर इंक्रीज। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका थर्ड ऑप्शन। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं। और एक चीज़ आप नोटिस कर रहे होंगे कि जो आप लोगों का डाइजेस्टिव सिस्टम है, इसके अलावा रेस्पिरेशन है, उसके क्वेश्चन मैंने ज़्यादा यहाँ पे इंक्लूड नहीं किए क्योंकि उसके बहुत डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं। वो क्वेश्चंस आप लोग ईजिली हंसते हंसते यहाँ पे क्वेश्चंस कर पाओगे। और मैंने कोशिश की कि वो क्वेश्चन यहाँ पे इंक्लूड करूँ जिनमें आप फंस सकते हो एग्जाम में, तो आपको इन क्वेश्चंस को यहाँ पे करना है।
अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है कि रीना ने एक प्लास्टिक बॉटल लिया और यहाँ पे उसमें तीन आइडेंटिकल होल किए, मतलब तीन उसमें छिद्र किए, वो भी अलग-अलग लेवल में, और उसने उसमें पानी भर दिया। तो इस तरीके से वो बॉटल वाला केस जो हमने डिस्कस किया था कि अलग-अलग लेवल में पानी जो है भर दिया, और जब भी अलग-अलग लेवल में पानी भरा जाता है तो जो सबसे नीचे वाला लेवल होता है सबसे दूर वहाँ से पानी निकलता है, फिर ऐसे, फिर इस तरीके से। कॉन्सेप्ट क्वेश्चन पढ़ते ही आपको कॉन्सेप्ट याद आ जाना चाहिए। अब यहाँ पे बोल रखा है कि water come out of all three hole with same force, same force से तो नहीं आएगा, तो ये ऑप्शन यहाँ पे गलत हो जाएगा कि एक ही एक समान गति से तो बाहर नहीं आएगा। वाटर जो टॉप होल से होगा वो आपका लीस्ट फोर्स से आएगा और वो आपका मिनिमम डिस्टेंस पे फॉल होगा, तो यही चीज़ हो रही है, तो ये ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अगला है वाटर जो टॉपेस्ट होल पे होगा वो फास्टेस्ट मूव करेगा, मोस्ट फोर्स होगा, तो ये तो गलत है। अब वाटर जो बॉटम में होगा लीस्ट फोर्स होगा, बॉटम वाले का ही सबसे ज़्यादा होता है, जो नीचे होता है न्यूनतम बल उसका नहीं होता, नीचे वाले छिद्र का सबसे अधिकतम बल होता है। तो इस हिसाब से यहाँ पे सेकंड जो स्टेटमेंट है वो करेक्ट आंसर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन मैं आप लोगों के साथ यहाँ पे डिस्कस करती हूँ। ये क्वेश्चन आप लोगों का लाइट चैप्टर से यहाँ पे लिया गया है। अब देखिए लाइट चैप्टर में आप लोगों ने प्लेन मिरर का कॉन्सेप्ट पढ़ा है, और प्लेन मिरर में अगर आप किसी भी चीज़ को देखते हो तो आप लोगों की जो इमेज बनती है वो किस तरीके से बनती है कि जो लेफ्ट साइड होगा वे आपको राइट साइड में दिखाई पड़ता है। तो इस तरीके से पूरा कॉन्सेप्ट है। जैसे कि अगर आप यहाँ पे तीन बजने में अभी दस मिनट है तो ये सुइयाँ कैसे दिखेंगी, ये जो बड़ी वाली सुई है ये इधर दिखेगी और ये जो छोटी वाली सुई है ये इधर दिखेगी। तो इसी तरीके से यहाँ पे आपको टाइमिंग दिखा रखी है। अब बोल रखा है कि एक क्लॉक है जिसमें क्वार्टर पास्ट थ्री का टाइम यहाँ पे हो रखा है, तो क्वार्टर पास्ट थ्री मतलब तीन बज के पंद्रह मिनट। तो इस तरीके की घड़ी है। तो अगर इस तरीके की घड़ी है तो इसका जो इमेज है वो किस तरीके से दिखेगा, यानी कि नौ बजने में अभी कितना है, अभी यहाँ पे पंद्रह मिनट है, तो क्वार्टर पास्ट नाइन जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। तो इस तरीके से आपको इस क्वेश्चन को यहाँ पे डील करना था। अब अगला यहाँ पे क्वेश्चन हम लोगों के सामने है, which of the following play most crucial role in disaster management of cyclone. चक्रवात, चक्रवात की बात यहाँ पे की गई है। चक्रवात बनता कैसे है, तो सबसे पहले ये चीज़ समझते हैं चक्रवात हम लोगों के सामने तैयार कैसे होता है। चक्रवात आपने देखा होगा कि इस तरीके से आपको सर्कुलर फॉर्म में देखने को मिलेगा और यहाँ पर बीच में जो होता है वो आपका क्या होता है, सेंटर में आपको देखने को मिलेगा कि यहाँ पर लो प्रेशर होता है सेंटर में, और जो इसके आसपास का एरिया होता है उसमें यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हाई स्पीड होती है। तो चक्रवात इस तरीके से बनता है और क्योंकि यहाँ पे लो प्रेशर होता है इसीलिए इस चक्रवात का इसे आई ऑफ साइक्लोन भी बोलते हैं। तो देखिए यहाँ पे हम लोगों को चक्रवात का कॉन्सेप्ट हमने देखा। ये आपसे पूछा जा सकता है कि उसके सेंटर में प्रेशर ज़्यादा होगा या कम होगा, तो आपको पता होना चाहिए कि इसके सेंटर में लो प्रेशर होता है।
अब यहाँ पे बोल रखा है कि लोगों को वहाँ से निकालो। अब देखिए चक्रवात आने के बाद लोगों को निकालने का क्या फ़ायदा। इसके अलावा मॉनिटरिंग डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रिसोर्सेस, ये देखो कि यहाँ पे संसाधन का जो वितरण है उसका देखभाल करो, तो देखिए उससे भी उतना फ़ायदा नहीं होगा। यहाँ पे बिल्डिंग्स वगैरह इस तरीके से helping people to build house, यानी कि लोगों को घर बनाने में हेल्प करो, तो ये तो तब होंगे जब उनका घर उजड़ जाएगा। अब अगला है कि early and effective broadcast system. अब देखिए फॉरकास्ट सिस्टम अगर हमारे पास होगा तो हमें पता चल जाएगा कि चक्रवात आने वाला है और हम पहले से लोगों को अलर्ट कर देंगे। तो यहाँ पे फोर्थ जो ऑप्शन होगा ये करेक्ट आंसर है। अब हम यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करते हैं। यहाँ पे बोल रखा है the shape of red blood cell help in exchange of gassing by providing large area. जो आरबीसीज होते हैं वो गैसेस एक्सचेंज में मदद करते हैं क्योंकि वो लार्ज सरफेस एरिया प्रोवाइड करते हैं। तो उनका शेप कैसा होता है, तो देखिए लॉन्ग और थिन होगा तो उसका सरफेस एरिया ज़्यादा हो नहीं सकता, ब्रांच होगा तो भी आप कह नहीं सकते कि उसका सरफेस एरिया ज़्यादा है। अब जो फ्लैट सेल है ये आपकी स्किन में आपको देखने को मिलेंगे, इसका शेप होता है डिस्क लाइक शेप, जिससे ये सरफेस एरिया इसका ज़्यादा होता है और वो गैसेस एक्सचेंज में मदद करते हैं। तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए लॉन्ग सेल कहाँ पे होता है, नर्व सेल में होते हैं जो कि इंफॉर्मेशन को कैरी करने का काम करते हैं। इस क्वेश्चन का तीसरा जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। अब हमारे सामने नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of these, which of these is not true if X and Y are element. X और वाई क्या है आपके एलिमेंट है और यहाँ पे हम लोगों को क्या बोल रखा है, और Z जो है वो आपका कंपाउंड है। तो सबसे पहले आपको कंपाउंड की जो आपकी यौगिक होते हैं यानी कि Z जो कंपाउंड होता है इनकी प्रॉपर्टी पता होनी चाहिए। ये जो कंपाउंड होते हैं ये आपके बिल्कुल न्यू सब्सटेंस आपके बनते हैं और मिक्सचर में क्या होता है, चीज़ें बस हम मिक्स करके रखते हैं, दोनों में ये डिफरेंस है। कंपाउंड में बिल्कुल नया सब्सटेंस आपका बनता है। अब यहाँ पे बोल रखा है कि जो एटम होगा आपका एक्स एंड वाई का वो आपका बिल्कुल सेम होगा। अगर एक्स और वाई का अगर यहाँ पे एटम जो है वो यहाँ पे आपका बिल्कुल सेम है तो यहाँ पे हम ऐसा नहीं कह सकते कि इसमें बिल्कुल नया सब्सटेंस बनेगा, तो कोई नया सब्सटेंस तो आपका इस केस में बन नहीं रहा। अब आपको यहाँ पे बोल रखा था इनमें से कौन सा स्टेटमेंट सही नहीं है। अब अगला है कि जो atom of X and Y is present in Z, simple सी बात है कि एक्स और वाई का एटम जो है वो जेड में प्रेजेंट होगा, किसी का मोल वाइज कम ज़्यादा पर प्रेजेंट ज़रूर होगा, तो ये स्टेटमेंट तो सही है। यहाँ पे बोल रखा है atom of X Y and Z are different, different होंगे क्योंकि कंपाउंड बना रहा है वो, नया सब्सटेंस बना रहा है। Distribution of atom in Z is different from X and Y, distribution जो होगा दोनों में अलग अलग होगा क्योंकि एक बिल्कुल न्यू सब्सटेंस आपका बन रहा है। जैसे कि अगर आप दो एलिमेंट को मिक्स करके कंपाउंड बनाते हो तो वो दोनों के दोनों एक्स और वाई जो है वो सेम नहीं हो सकते। अगर वो सेम होंगे तो वो यहाँ पे आपके कंपाउंड फॉर्म नहीं करेंगे। तो यहाँ पर जो नॉट ट्रू होगा वो होगा आपका फर्स्ट ऑप्शन।
अब मैं आपके साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करती हूँ। यहाँ पे बोल रखा है which of the following, in which of the following situation water can not be use to extinguish fire. जल को अग्नि बुझाने के प्रयोग में नहीं ला जा, लाया जाता, इनमें से कौन सी स्थिति में? तो सबसे पहले तो देखिए वुड जो है, अगर वुड से लगी हुई आग है, यानी कि लकड़ी से अगर आग लगी हुई है, उसमें हम पानी डालते हैं। आपने देखा भी होगा घरों में जो चूल्हा वगैरह हमारे हम प्रयोग करते हैं उसमें लकड़ी से जो हम आग जलाते हैं उसमें पानी का यूज़ करते हैं। तो ये तो हम लोग यूज़ करते हैं, तो ये इस क्वेश्चन का आंसर नहीं होगा क्योंकि आपको कैन not आपको ढूंढना है। तो ए वाले ऑप्शन को आप इस तरीके से काट दीजिए। इसके अलावा आपने ये चीज़ सुनी होगी कि कभी भी यहाँ पे इलेक्ट्रिक शॉक वगैरह लग जाए तो वहाँ पे पानी के कांटेक्ट नहीं आना चाहिए। पानी के कांटेक्ट से वो शॉक आपका बढ़ जाता है। या आपने मूवीज़ वगैरह में भी देखा होगा कि पानी में जो तारे हैं वो छोड़ दी है तो पूरा पानी में करंट जो है वो दौड़ता है। तो इस हिसाब से ये वाला तरीके में आप पानी को प्रयोग नहीं कर सकते। अगला यहाँ पे fire cause by explosion in car. अगर कार में कभी भी एक्सप्लोजन वगैरह हो गया तो उसमें अगर आप पानी डालोगे तो वो आग और भड़कती है। तो ये जो चीज़ें हैं अपनी डेली लाइफ में भी ऑब्जर्व की होंगी। तो इस हिसाब से इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका तीसरा ऑप्शन, जिसमें बी और सी हम लोगों को यहाँ पे बता रखा है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन अब हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं, जिसमें हम लोगों को जो स्पीड ऑफ लाइट है वो आपका एक मीडियम से दूसरे मीडियम में चेंज होते हुए दिख रहा है। और साथ ही साथ एक कॉन्सेप्ट यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि डेंसिटी जो होता है वो स्पीड ऑफ लाइट के इन्वर्स प्रोपोर्शन होता है, यानी कि जिसका जिसका जो ज़्यादा डेंसर होगा उसमें स्पीड ऑफ लाइट जो होगी उतनी कम होगी, ये आपको याद रखना है। अब देखिए यहाँ पे हम लोगों को बोल रखा है कि आपको ऑप्टिकल डेंसिटी को यहाँ पे डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाना है। तो यहाँ पे हम लोगों को बोल रखा है कि ए से बी की तरफ कोई वस्तु जा रहा है और उसकी स्पीड ऑफ लाइट जो है बढ़ रही है। अगर स्पीड ऑफ लाइट बढ़ रही है तो उसकी डेंसिटी कम होगी। अभी मैंने बताया था स्पीड ऑफ लाइट और डेंसिटी जो होता है इन्वर्स प्रोपोर्शन होता है। तो सिंपल सी बात है कि ए की डेंसिटी ज़्यादा होगी बी से, क्योंकि यहाँ पर बी की स्पीड ज़्यादा है। अब इसके अलावा बी से सी की तरफ जाते हुए किसी ऑब्जेक्ट की स्पीड जो है वो कम है। स्पीड कम है यानी कि डेंसिटी ज़्यादा है। डेंसिटी ज़्यादा किसकी, जिसमें जा रहा है, यानी कि सी की डेंसिटी ज़्यादा है बी से। इसके अलावा अगर हम यहाँ पे देखें तो नेक्स्ट केस में जब वो सी से डी की तरफ जा रहा है फिर से इसकी स्पीड जो है कम है। स्पीड कम मतलब डेंसिटी ज़्यादा, तो डी की डेंसिटी ज़्यादा है सी से। तो आपको इसे अब डिसेंडिंग ऑर्डर में लगाना है। तो आपको इतना यहाँ पे क्लियर हो गया कि ये जो बी है इसकी स्पीड जो है वो सबसे कम है और इस हिसाब से आपका जो एक कॉम्बिनेशन है वो सही आपका बैठेगा, कौन सा, फर्स्ट ऑप्शन। तो इस तरीके से आपके यहाँ स्पीड से रिलेटेड, साउंड से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर में। अब मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करती हूँ, जिसमें हम लोगों को एक साइड एसिड यानी कि अम्ल और पदार्थ यहाँ पे दे रखे हैं, तो एक एक करके हम देखते हैं। तो देखिए सबसे पहले हमें दे रखा है सिट्रिक एसिड। सिट्रिक एसिड जो है सिट्रस फ्रूट में पाया जाता है, यानी कि ऑरेंज, लेमन, लेमन यहाँ पे अगर हम टमाटो देखें तो टमाटो में ये पाया नहीं जाता, तो ये ऑप्शन यहाँ पे कट गया। इसके अलावा बोल रखा है ये जो कर्ड है ये कौन सा, मतलब कर्ड में कौन सा एसिड होता है, कर्ड में यहाँ पे आपका एस्कॉर्बिक एसिड नहीं होता, तो ये ऑप्शन भी यहाँ पे कट गया। इसके अलावा नेक्स्ट अगर हम देखें तो एंट स्ट्रिंग में कौन सा एसिड होता है, ऑक्सैलिक एसिड नहीं होता, तो ये भी कट गया। तो यहाँ पर जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा आपका सेकेंड ऑप्शन। तो इस तरीके से आपको ऑप्शंस को एलिमिनेट करना है, ये नहीं कि एक ही बार में हम पूरा क्वेश्चन पढ़ लेंगे, एक ही बार में हम पूरा कर लेंगे, इस तरीके से अप्रोच नहीं रखनी है, आपको क्वेश्चंस में ऑप्शंस को भी एलिमिनेट करना है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों को ये दे रखा है कि दो आइडेंटिकल स्नेक हैं, यानी कि दो सर्प हैं जो कि समरूपी हैं, जो धरती में चल रहे हैं, मतलब जो ग्राउंड में चल रहे हैं, और ए जो है वो क्या कर रहा है, ए यहाँ पे ब्रॉड लूप बना रहा है, मतलब चलते हुए इस तरीके से बड़े-बड़े लूप बना रहा है, और जो बी है वो नैरो नैरो लूप बना रहा है। तो यहाँ पे हमसे पूछ रखा है कि इनमें से कौन सा फास्ट मूव करेगा। सिंपल सी बात है, अपने आप को कंपेयर कीजिए कि एक व्यक्ति जो है वो लंबे लंबे स्टेप ले रहा है और एक व्यक्ति छोटे छोटे स्टेप ले रहा है, तो कौन जल्दी मूव कर रहा है, तो ब्रॉड जो आपका लूप बना रहा है वे आपका जल्दी मूव कर रहा है। तो यहाँ पे ए जो ऑप्शन होगा ये करेक्ट आंसर है। कोई कई क्वेश्चन आपको देखने में थोड़े से अजीब से लगेंगे, बट उन क्वेश्चंस का आपको अप्रोच समझना है, वो क्वेश्चन ईजी होते हैं। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों के सामने है, यहाँ पे बोल रखा है, अ, कि which of the following, uh, place is likely to have least atmospheric pressure. Simple सी बात है, अगर हम लेयर्स की बात करें एटमॉस्फेयर की लेयर में, आपको ये पता होना चाहिए अगर आप ऊपर की तरफ जा रहे हो तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो होता है ये आपका डिक्रीज होता है, और जैसे जैसे आप लेयर में नीचे की तरफ आओगे तो एटमॉस्फेरिक प्रेशर जो होता है वो इंक्रीज होता है। अब क्योंकि यहाँ पे हमसे पूछ रखा है कि इनमें सबसे लीस्ट किस में होगा, तो इंडिया के मैप को थोड़ा सा अगर आप इमेजिन करते हो तो आपको ये पता चलेगा कि चारों ऑप्शन में से लेह जो है वो इंडिया के मैप में सबसे ऊपर आपको दिखने को मिल जाएगा, और क्योंकि जैसे जैसे हम ऊपर की तरफ जाते हैं एटमॉस्फेरिक प्रेशर कम होता है, तो लेह में ही सबसे कम आपको एटमॉस्फेरिक प्रेशर यहाँ पे देखने को मिलेगा।
इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे, ये क्वेश्चन मैंने आप लोगों के साथ केमिस्ट्री के सेशन में कई बार डिस्कस किया है, बट यहाँ पे अगर कोई कैंडिडेट फर्स्ट टाइम इस वीडियो को देख रहा है तो उन्हें पता होना चाहिए इस तरीके का क्वेश्चन आपका पूछा जाता है। यहाँ पे बोल रखा है which of the following material is best suited to make coil, heating element यहाँ पे बनाना है एक हीटर का, तो हम इनमें से कौन सा मटेरियल लेंगे। तो मटेरियल का नाम भी आप यहाँ पे जानिए, हम निक्रोम को यहाँ पे लेते हैं और निक्रोम जो होता है इस तरीके से कॉइल जो है वो सर्कुलर कॉइल बनाता है। और ये जो निक्रोम होता है, और क्योंकि इसका हीटिंग का ही काम है तो इसका मेल्टिंग पॉइंट जो होता है ऐसा नहीं है कि बहुत जल्दी आ, आ, हीट होके ख़राब हो जाएगा, पिघल जाएगा, इसका मेल्टिंग पॉइंट काफ़ी हाई होता है। लो वाला ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता, लो वाले ऑप्शन से आप हीटिंग डिवाइस नहीं बना सकते। इसके अलावा और क्योंकि इसका हम कॉइल्ड में कन्वर्ट कर रहे हैं तो इसके रेजिस्टेंस को भी हम क्या करने की कोशिश कर रहे हैं, इंक्रीज़ करने की कोशिश कर रहे हैं ताकि ये हीट जो है ब्लॉक करे। तो इस हिसाब से इसके रजिस्टिविटी भी क्या होगी, ज़्यादा होगी। तो यहाँ पर जो आपका सही ऑप्शन बैठेगा वो बैठेगा ऑप्शन आपका जेड, जो कि आपको फोर्थ ऑप्शन में दे रखा है। I hope ये क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ होगा। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों के सामने, यहाँ पे हम लोगों को क्या बोल रखा है कि दो कार्बन की रॉड है जो कि आपका कॉपर सल्फेट के सॉल्यूशन में प्लेस की गई है। कॉपर सल्फेट का फॉर्मूला क्या होता है, सी यू एस ओ फोर, तो ये आपको इसका फॉर्मूला पता होना चाहिए। अब यहाँ पे अगर हम देखें तो यहाँ पे बोल रखा है the electrode are connected to battery, यानी कि पूरा का पूरा एक पूरा सेटअप इस तरीके से यहाँ पे तैयार किया गया है जिसमें यहाँ पे आपके दो इलेक्ट्रॉड को यहाँ पे बैटरी से इस तरीके से कनेक्ट किया गया है और इसके अंदर कौन सा सोल्यूशन रख दिया, कॉपर सल्फेट का यहाँ पे सोल्यूशन रखा। इसके बाद हमने इसमें इलेक्ट्रिसिटी जो है, इलेक्ट्रिक करंट यहाँ पे पास करना स्टार्ट कर दिया, तो हमें इसमें क्या देखने को मिलेगा। अब देखिए सबसे पहले तो आपको इसके कॉन्सेप्ट को यहाँ पे समझना होगा कि एक होता है आपका एनोड और एक होता है आपका कैथोड। और यहाँ पे हमें बता रखा है कि जो आपका पॉजिटिव इलेक्ट्रॉड होता है उसे आप एनोड बोलेंगे और कैथोड होता है नेगेटिव इलेक्ट्रॉड। तो ये तो आप लोगों को यहाँ पे क्वेश्चन में ईजी कर दिया। अगर हम कॉपर सल्फेट की बात करें तो कॉपर में आपका पॉजिटिव चार्ज होता है और जो यहाँ पे एस ओ फोर होता है इसमें नेगेटिव चार्ज। आपको पता है कि पॉजिटिव को कौन अट्रैक्ट करता है, नेगेटिव अट्रैक्ट करता है। तो यहाँ पर आप कह सकते हो कि कैथोड पे क्या होगा, कॉपर होगा। और एस ओ फोर जो है यानी कि जिसके बबल्स बनेंगे वो आपके कहाँ पे बनेंगे, वो आपके एनोड में बनेंगे, क्योंकि नेगेटिव पॉजिटिव को अट्रैक्ट करता है। ये तो सिंपल सी बात है। यहाँ पे अगर हम नॉर्मल भी कॉन्सेप्ट देखें तो पॉजिटिव नेगेटिव को अट्रैक्ट करता है, ये तो हमें पता ही है, क्योंकि कॉपर सल्फेट में अगर हम देखें तो कॉपर में पॉजिटिव चार्ज है तो पॉजिटिव नेगेटिव की तरफ अट्रैक्ट करेगा, तो ये दोनों यहाँ पे सही हैं।
अब आगे बोल रखा है bubbles are form in copper, sorry cathode, cathode में बबल्स नहीं बनेंगे, कैथोड में कॉपर होगा, तो ये यहाँ पे गलत है। अब अगला है copper is deposit at anode, anode में नहीं डिपॉजिट होगा, ये कैथोड में डिपॉजिट होगा, अभी ऊपर मैंने बताया, तो ये दोनों यहाँ पे गलत हो जाते हैं। यहाँ पे सही होगा ए और बी, जो कि आपको फर्स्ट ऑप्शन में दे रखा है। I hope ये क्वेश्चन भी आपको यहाँ पे क्लियर हुआ होगा। अब देखिए यहाँ पे हम लोगों को नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो वैक्सीनेशन से रिलेटेड दे रखा है। अब यहाँ पे हम एक एक करके पढ़ते हैं। Vaccination is a process of immunization है, ये हमारी बॉडी को इम्यूनाइजेशन प्रोवाइड करता है, जो कि एक इम्यूनिटी हमें देता है हमारे शरीर को, ताकि हम किसी भी पर्टिकुलर डिजीज़ से फाइट कर सकें। तो इससे रिलेटेड कौन सा स्टेटमेंट जो है आपके सही दे रखे हैं। अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है vaccine are effective against only viral disease, viral disease नहीं बैक्टीरियल डिजीज़ के लिए भी इफेक्टिव होते हैं, तो ये गलत है। अगला है कि vaccine contain antibiotic which kill germs, तो ऐसा नहीं है वो जर्म्स को किल नहीं करता, वो खुद ही एक तरीके से वायरस होता है जो कि हमारी बॉडी को यहाँ पे तैयार कर रहा होता है, तो ये भी गलत है। Vaccine are available for human only, ये एनिमल्स के लिए भी अवेलेबल है, तो ये भी यहाँ पे गलत है। Vaccine produce antibiotic in the body against specific disease, तो ये तो सही है कि किसी स्पेसिफिक डिजीज़ के लिए एंटीबायोटिक यहाँ पे तैयार करता है। और यहाँ पे अगर हम देखें तो vaccine is a live germs, एक तरीके से लाइव जर्म होते हैं जो कि हमारे शरीर को तैयार कर रहे होते हैं। तो यहाँ पे कौन सा सही हो जाएगा, यहाँ पे ए एंड बी सही हो जाएगा, जो कि फर्स्ट ऑप्शन में दे रखा है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो है मैंने आपके साथ ही चैप्टर में भी डिस्कस किया था। यहाँ पे बोल रखा है कि एक the temperature of water in a large container is 50 degree Celsius, यानी कि एक बड़े से कंटेनर में जो टेम्परेचर है वो है आपका यहाँ पे 50 डिग्री सेल्सियस। उसमें से छोटे-छोटे दो बीकर में यहाँ पे पानी भरा गया, जो कि एक है यहाँ पे 200 ml के और एक है 750 ml के। अब यहाँ पे बोल रखा है which of the following statement is correct. तो देखिए यहाँ पे अगर मैं इन दो बड़े वाले बीकर से छोटे वाले बीकर में पानी ट्रांसफ़र करूँगी तो टेम्परेचर जो है मैंने बताया था वो सेम रहता है, जबकि हीट जो होती है वे ट्रांसफ़र होती है एक मीडियम से दूसरे मीडियम, जिसकी वजह से हीट में आपका चेंज देखने को मिलता है। हीट हो जाती है चेंज जबकि टेम्परेचर सेम रहता है, ये याद रखना है। तो आप कहेंगे कि टेम्परेचर जो वाटर का होगा ए और बी में वो सेम होगा, ये सही है। हीट सेम नहीं होगी, टेम्परेचर लेस नहीं होगा ए और बी से, मतलब यहाँ पे हीट जो होगी ए की आपकी the amount of heat is A in less than B, क्योंकि बी का जो अगर हम देखें तो यहाँ पे वॉल्यूम जो है वो ज़्यादा है, तो ये यहाँ पे सही है। तो यहाँ जो कॉम्बिनेशन आपका सही बैठेगा वो कौन सा कॉम्बिनेशन बैठेगा, वो बैठेगा ए एंड डी, जो कि आपको सेकंड ऑप्शन में दे रखा है।
इसके अलावा अब हम यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। यहाँ पे हमें बोल रखा है लीस्ट काउंट जो है आपका क्लिनिकल थर्मामीटर का वो आपको बताना है और लेबॉरेटरी थर्मामीटर का बताना है। तो सबसे पहले तो इनकी रेंज हम देखें तो इनकी रेंज हमें पता होनी चाहिए। जो क्लिनिकल थर्मामीटर होता है उसका होता है 35 से लेकर आपका 42 डिग्री सेल्सियस, ठीक है जी। और जो लेबॉरेटरी थर्मामीटर होता है इसका रेंज होता है माइनस टेन डिग्री सेल्सियस से लेकर वन हंड्रेड टेन डिग्री सेल्सियस तक, ये इसका रेंज होता है। और अगर हम एक क्लिनिकल थर्मामीटर की बात करें तो एक पॉइंट से, जैसे कि अगर 35 से हम यहाँ पे 36 तक ले रहे हैं तो इनके बीच में गैप होता है आपका कितने का, 5 का। 5 डिवीजन यहाँ पे देखने को मिलते हैं, 1 2 3 4, सॉरी मैंने यहाँ पे एक डिवीजन यहाँ पे ज़्यादा बना दी, 1 2 3 4, तो इस तरीके से आपकी 4 यहाँ पे मतलब टोटल 5 डिवीजन यहाँ पे होती हैं। और अगर हम एक का लीस्ट काउंट निकालें तो 1 डिवाइडेड बाई 5 जो क्या आएगा आपका 0.2। इसी वजह से इससे रिलेटेड एक क्वेश्चन आपका पूछा जाता है कि एक व्यक्ति है जिसको 110 डिग्री से, अ, यहाँ पे, अ, 110 डिग्री से लेकर 110 डिग्री बहुत ज़्यादा हो गया, 102 डिग्री से 2 पॉइंट ज़्यादा का बुखार है तो उसको कितने का बुखार होगा। तो एक पॉइंट आपका 0.2 के बराबर है तो 2 पॉइंट कितने के बराबर होगा, 0.4। तो उसको एक्चुअल बुखार कितना है, 102.4 डिग्री का। तो इस तरीके का क्वेश्चन पूछा जाता है। और क्लिनिकल थर्मामीटर का डिवीजन 5 का होता है तो 0.2 आया, और लेबॉरेटरी थर्मामीटर के बीच में डिवीजन जो होता है वह आपका 10 का होता है, तो यहाँ पे जो आंसर हो जाएगा वो आएगा 1। तो यहाँ जो करेक्ट आंसर है वो है आपका फर्स्ट ऑप्शन। इसके अलावा अब मैं आपके साथ यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करती हूँ। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों को यहाँ पे दे रखा है, which of the following is consider as standard test for checking the release of C O two. तो देखिए सी ओ टू जो है वो आपका कब निकलता है और वाटर हाइड्रोजन कब निकलता है, ये मैंने आपके साथ डिस्कस किया था। सी ओ टू के लिए आप यहाँ पे लाइम वाटर टेस्ट करते हैं, लाइम वाटर टेस्ट करते हैं। और यहाँ पे हाइड्रोजन के लिए कौन सा किया जाता है, पॉप साउंड टेस्ट किया जाता है। दोनों से भर भर के क्वेश्चन आते हैं। यहाँ जो करेक्ट होगा आपका होगा फोर्थ ऑप्शन। इसके अलावा अब मैं आपके साथ यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन जो है वो डिस्कस करती हूँ, जिसमें बोल रखा है in human being fraternal twin are form. तो देखिए दो तरीके के ट्विन्स होते हैं, अगर फेटर्नल से आया तो आपका आइडेंटिकल से भी आ सकता है। एक होता है आपका आइडेंटिकल जो कि सेम सेम होता है, फेटर्नल मतलब अलग अलग। अब अगर हम यहाँ पे फेटर्नल आइडेंटिकल की बात करें तो देखिए आइडेंटिकल ट्विन कब बनते हैं, फेटर्नल ट्विन कब बनते हैं। जो आइडेंटिक जो फर्टर्नल ट्विन होते हैं उसमें आपके दो एग जो होते हैं वे आपके दो स्पर्म के साथ आपका मर्ज होते हैं, मतलब दो एग दो स्पर्म। और आइडेंटिकल ट्विन में क्या होता है कि एक जो एग होता है वे आपका दो पार्ट्स में डिवाइड हो जाता है और ये आपका स्पर्म के साथ आपके मीट करते हैं। तो इस तरीके से इनका डिवीजन होता है। तो यहाँ पे फ्रेटर्नल ट्विन कब बनेगा, जब दो एग दो स्पर्म के साथ मीट करेंगे। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने आ, अच्छा क्वेश्चन है इसलिए मैंने यहाँ पे ऐड किया। यहाँ पे बोल रखा है व्हेन आइस मेल्ट, जब आइस मेल्ट होगी तो हीट वो क्या करेगी, हीट रिमूव करेगी या ऐड करेगी, या ऐड या रिमूव ही नहीं करेगी, या पहले ऐड करेगी या बाद में रिमूव करेगी। तो देखिए अगर मैं एक आइस जो कि सॉलिड है उसको मैं क्या कर रही हूँ, मेल्ट कर रही हूँ, तो उसको मेल्ट होने के लिए हीट की ज़रूरत होती है। सिंपल सी बात है, इस लॉजिक को कैसे आप याद रखोगे। अगर आपके पास एक आइस क्यूब है, अगर मैं कहूँ जल्दी से उसे पानी बना के दो, तो अगर वो थोड़ा गर्म टेम्परेचर में रहेगी तो जल्दी मेल्ट होगी। तो सिंपल सी बात है, वो सिस्टम से हीट जो है वो ऐड करती है खुद में, मतलब अपनी तरफ जो है ऊष्मा का मिलान करती है। इसके अलावा नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों के सामने बहुत प्यारा सा क्वेश्चन है कि जो शेप होती है पैरासूट की वो आपका एक्सपैंड, एक्सपैंड ऐसे होती है कि जो उसका फ्रिक्शन है, घर्षण है, वो कैसा होगा, घर्षण कम होगा, ज़्यादा होगा, होगा ही नहीं, या इन्फिनाइट होगा। तो सिंपल सी बात है, पैरासूट आपको हवा में लेके जा रही है, अगर उसमें घर्षण नहीं होगा तो वो रुकेगी नहीं, और वो रुकेगी नहीं तो आप नीचे कैसे आओगे, तो ये तो नहीं हो सकता। इन्फाइनाइट मतलब अनंत घर्षण होगा, अगर इतना ज़्यादा अपोजिंग फोर्स है तो आप ऊपर ही नहीं जा पाओगे, तो ये भी नहीं होगा। अगर घर्षण बहुत कम होगा तो आप थोड़ा दूर निकल जाओगे, यानी कि आप संपर्क क्षेत्र में नहीं आओगे। उसको बैलेंस करने के लिए घर्षण जो होता है वे मैक्सिमम होता है। यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो है आपका फर्स्ट ऑप्शन। अब मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करती हूँ। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों के सामने है, यहाँ पे बोल रखा है कि अगर हम एक कॉपर के वेसल को अगर किसी मॉस्ट एरिया में बहुत लॉन्ग समय के लिए रख दें, यानी कि एक आर्द्र यानी कि नमी वाली हवा में अगर हम यहाँ पे तांबे के बर्तन को रखते हैं तो उसमें डल ग्रीन कलर की कोटिंग आ जाती है। ये हम लोगों ने फिजिकल एंड केमिकल चेंज के जो रिएक्शन है उसमें मैंने आपके साथ यहाँ पे डिस्कस किया था कि ये जो ग्रीन कलर की कोटिंग आती है ये किसकी वजह से होती है, ये आपको याद भी होना चाहिए। ये आपकी कॉपर हाइड्रोक्साइड और साथ ही साथ ये जो कॉपर कार्बोनेट होता है इनके कॉम्बिनेशन की वजह से यहाँ पर ग्रीन कलर की कोटिंग आती है। और कई बारी हम लोग जब इन चीज़ों को अच्छे तरीके से नहीं पढ़ते तो मिस्टेक करने के चांसेस यहाँ पे होते हैं। तो यहाँ पर जो सही आपका कॉम्बिनेशन हो जाएगा हो जाएगा आपका सेकंड ऑप्शन, जिसमें आपको कॉपर हाइड्रोक्साइड और कॉपर कार्बोनेट का कॉम्बिनेशन हम लोगों को यहाँ पे दे रखा है।
इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वो है आपका सेकेंड ऑप्शन। इसके अलावा अब मैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करती हूँ। अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है कि यदि आपको रेसे से ऊन बनाना है, यानी कि फाइबर से यहाँ पे आपको वूल बनाना है, तो इनमें से कौन से स्टेप को आप यहाँ पे सीक्वेंस में रखेंगे। तो सबसे पहले आपको ऊन को यहाँ पे क्या करना होगा, ऊन की कटाई यहाँ पे करनी होगी, छटाई तो आप बाद में करेंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ पे शेयरिंग करेंगे, डाई हम बाद में करते हैं अपने डिज़ायरेबल कलर से, तो इसी से ही हमारा जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो मिल जाएगा। सबसे पहले आप कटाई करोगे, फिर उसको साफ़ सफाई करोगे, फिर छटाई करोगे, फिर उसे रंगोगे, फिर आप उसको यहाँ पे लोटन करोगे, यानी कि उसे रोल करोगे, ताकि आप अपने डिज़ायरेबल कपड़े जो है उसे तैयार कर सको। यहाँ पर जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सेकेंड ऑप्शन। अब देखिए नेक्स्ट और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, यहाँ पे बोल रखा है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन जो तीन अलग अलग एलिमेंट का है, एक्स का हमें दे रखा है टू फोर, इसके अलावा वाई का हमें दे रखा है जैसे टू सेवन और जेड का हमें दे रखा है टू वन। अब देखिए सबसे पहले तो इनसे यहाँ पे कंपाउंड बनाए जा रहे हैं। अब ये बनते कैसे हैं, इनके जो वैलेंस इलेक्ट्रॉन होते हैं उसके हम यहाँ पे चेक करते हैं वैलेंसी को। अब जैसे इस क्वेश्चन में हम लोगों को यहाँ पे कंपाउंड फॉर्म करना है तो कंपाउंड हम किस तरीके से फॉर्म करते हैं ये मैं आप लोगों को शॉर्ट में यहाँ पे डिस्कस करती हूँ। तो देखिए अगर आपको दो एलिमेंट को यूज़ करके उनके कंपाउंड बनाने हैं, फॉर एग्जांपल अगर मैं यहाँ पे दो एलिमेंट लेती हूँ, एग्जांपल के लिए एक सोडियम और एक क्लोरीन, तो देखिए सोडियम का एटॉमिक नंबर क्या होता है, तो सोडियम का एटॉमिक नंबर होता है 11 और क्लोरीन का एटॉमिक नंबर होता है 17। इस हिसाब से इनकी कॉन्फ़िगरेशन क्या होगी, 2 8 1। और यहाँ पर CTET Science का जो मैंने लास्ट सेशन यहाँ पे लिया है शायद डे 40, उसके अंदर मैंने आप लोगों के साथ इस कॉन्सेप्ट को अभी डिस्कस किया है रीसेंट वीडियो के अंदर, आप चाहें तो उस वीडियो को देख सकते हैं। साथ ही साथ क्लोरीन की अगर हम बात करें तो क्लोरीन का एटॉमिक नंबर होगा 287 और हर एलिमेंट को यहाँ पे स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन अचीव करने के लिए या तो 2 या 2 8 या 2 8 8 कॉन्फ़िगरेशन तक पहुँचना पड़ता है, चाहे वो इलेक्ट्रॉन लूज करे चाहे वो इलेक्ट्रॉन गेन करे। तो देखिए अगर मैं सोडियम की बात करूं तो सोडियम क्या करेगा, अपना एक इलेक्ट्रॉन जो है लूज करेगा। क्यों लूज करेगा? ताकि ये 2 8 वाली कॉन्फ़िगरेशन तक पहुंच जाए और ये स्टेबल हो जाए। और अगर मैं यहाँ पे क्लोरीन की बात करूँ तो क्लोरीन क्या करेगा, 288 कॉन्फ़िगरेशन तक पहुंचने के लिए एक इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा, एक्सेप्ट करेगा। सिंपल सी बात है कि इनके बीच में जो यहाँ पे ट्रांसफ़र होगा कंप्लीट एक एक इलेक्ट्रॉन का होगा। ऐसा नहीं हो सकता कि सोडियम एक इलेक्ट्रॉन दे और क्लोरीन को 4 की ज़रूरत हो, तो ऐसा कॉम्बिनेशन आप नहीं देखोगे। तो इस हिसाब से Na और Cl के अगर हम यहाँ पे कंपाउंड बनाएंगे तो Na जो है एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे लूज कर रहा है, तो यहाँ पे Na plus और क्लोरीन के आगे माइनस का साइन क्योंकि ये गेन कर रहा है, और क्रॉस मल्टीप्लाई करके हम इस तरीके से NaCl जो है यहाँ पे बना देते हैं।
अब क्वेश्चन में यहाँ पे क्या बोल रखा है कि x जो है वो आपका two into two comma four है, यानी कि इसकी कॉन्फ़िगरेशन है टू फोर और y की कॉन्फ़िगरेशन है यहाँ पे टू कॉमा सेवन। तो देखिए x जो है, पहली बात तो आप लोगों को पता होगा कि ये जो चार अगर आउटर मोस्ट शेल में होते हैं तो चार इलेक्ट्रॉन गेन करना और चार इलेक्ट्रॉन लूज करना एक साथ पॉसिबल नहीं होता है। इसीलिए ये जो टू फोर कॉन्फ़िगरेशन है ये किसकी है, कार्बन की, और कार्बन यहाँ पे क्या वर्क करता है, कोवलेंट बॉन्ड बनाता है। अगर हम इन सभी कॉन्सेप्ट में ना भी घुसें तो आप मुझे बताइए कि अगर यहाँ पर Y जो है इसको एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए स्टेबल होने के लिए, एक इलेक्ट्रॉन चाहिए, और अगर X चार इलेक्ट्रॉन दे देगा तो यहाँ पे क्या कंपाउंड बनेगा। तो देखिए यहाँ पे आप देखेंगे कि इस तरीके से कोई भी कॉम्बिनेशन किसी ऑप्शन में आपको नहीं दिख रहा, तो ये ऑप्शन यहाँ पे नहीं हो सकता। इसके अलावा अगर मैं यहाँ पे x को z के साथ यहाँ पे कंपाउंड बनाऊँ, तो x को अगर मैं z के साथ कंपाउंड बनाती हूँ तो x अगेन चार इलेक्ट्रॉन जो है आउटर मोस्ट शेल में है और y के कितने इलेक्ट्रॉन है आउटर मोस्ट शेल में, एक इलेक्ट्रॉन है। तो देखिए y का कॉन्फ़िगरेशन है टू वन, तो y क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पर लूज कर देगा। और अगर मैं x की बात करूँ तो x को तो चार इलेक्ट्रॉन चाहिए ताकि टू एट बन जाए। देखिए टू फोर तो स्टेबल नहीं है, टू एट स्टेबल होता है। इस तरीके से आपको ध्यान देना है कि किसको कितने इलेक्ट्रॉन चाहिए। क्या याद रखना है, एक आपको याद रखना है यहाँ पे टू, एक याद रखना है टू एट, एक याद रखना है टू एट एट, सब इसी कॉन्फ़िगरेशन में पहुंचना चाहते हैं। तो x और z का भी यहाँ पे हमारा कॉम्बिनेशन सही नहीं होगा। अगर हम यहाँ पे y और z की बात करें तो देखिए y और z में y की कॉन्फ़िगरेशन है टू सेवन और, अ, z की कॉन्फ़िगरेशन है टू वन। तो देखिए y क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, यानी कि कहीं से एक इलेक्ट्रॉन लेगा, और x क्या करेगा, एक इलेक्ट्रॉन देगा, क्योंकि y को बनना है टू एट, x को बनना है टू, क्योंकि दो बनने के लिए एक इलेक्ट्रॉन देना पड़ेगा। तो ऐसे केस में कौन अपना इलेक्ट्रॉन दे रहा है, तो आप कहेंगे y यहाँ पे क्या कर रहा है, y अपना इलेक्ट्रॉन दे रहा है तो y पहले आएगा, और z अपना इलेक्ट्रॉन किसी से ले रहा है तो z यहाँ पे बाद में आएगा, और ये आपका फोर्थ ऑप्शन में यहाँ पे सही हो जाता है। देखिए अभी मैंने इसको एक्सप्लेन करने में काफ़ी टाइम लगाया क्योंकि मैं चाहती हूँ कि कॉन्सेप्ट आप अच्छे से समझें कि सबको अपना आउटरमोस्ट शेल को यहाँ पे कंप्लीट करने के लिए ही वो कंपाउंड बनाते हैं, और अगर कंपाउंड बना के भी वो खुश नहीं है या स्टेबल नहीं है तो क्यों बनाएंगे कंपाउंड। तो इस हिसाब से हमें पता चला कि Y जो है और ये रहा Z, अ, यहाँ पे, सॉरी मैंने ये उल्टा लिख दिया, ये रहा आपका Z और ये रहा आपका यहाँ पे Y।
तो इस तरीके से इन दोनों के बीच में यहाँ पे कंपाउंड बनेगा और यहाँ पे फोर्थ जो ऑप्शन है ये करेक्ट आंसर है। अब मैं आपके साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस कर रही हूँ। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में बोल रखा है कि दो मेटल की बॉल है एक्स और वाई जिसका सेम वॉल्यूम है और यहाँ पे बोल रखा है कि with greater density than water, और इनका जो घनत्व है यह पानी के घनत्व से ज़्यादा है और इन्हें दो आइडेंटिकल ग्लासेस के अंदर डाला गया है। अब यहाँ पे बोल रखा है mass of X is three time than mass of Y, तो यानी कि अगर हम देखें तो एक्स जो है वो आपका थ्री टाइम है वाई के, अगर वाई यहाँ पे वाई का मास हम वाई ले लेते हैं तो एक्स क्या है थ्री वाई है, ये बोल रखा है। अब यहाँ पे हम लोगों को बोल रखा है in which of the two glass will the level of water will be greater. अब देखिए लेवल ऑफ वाटर जो है वो आपका तब बढ़ता है जब हम किसी भी आइटम को किसी और दूसरे आइटम के अंदर डालते हैं। सिंपल सी बात है कि अगर इसके अंदर पहले से पानी भरा हुआ है और इसके अंदर हम कुछ और आइटम यहाँ पे डालेंगे तो उसकी वजह से पानी का लेवल जो है वो इंक्रीज हो जाएगा। अब यहाँ पे बोल रखा है कि अगर आप देखोगे कि x का मास जो है y के मास से मास से तीन गुना है, तो ऐसे केस में जो लेवल है किसका ज़्यादा होगा। तो हम लोगों को ये लाइन पढ़ने पे तो सीधा सीधा लगेगा कि x का जो मास है वो y से ज़्यादा है, तो यानी कि x जो होगा उसका यहाँ पे लेवल जो है y से ज़्यादा होगा। बट ये यहाँ पे सही सही नहीं है। ये यहाँ पे क्यों नहीं सही है, क्योंकि लेवल जो है ये आपका बायंट फोर्स कितना लग रहा है इस पर डिपेंड करता है, यानी कि जो नीचे से फोर्स लग रहा है वही चीज़ ऊपर की तरफ उस ऑब्जेक्ट को धक्का देगी। और एक लाइन आप स्टार्टिंग में क्या पढ़ा आपने कि दो मेटालिक बॉक्स हैं जिसमें इनका सेम वॉल्यूम है। मैंने आपको बताया था कि जो बाइंड फोर्स होता है वो आपका वॉल्यूम पर, आयतन पर निर्भर करता है, और अगर दोनों का सेम वॉल्यूम है तो दोनों का लेवल यहाँ पे बराबर रहेगा। ये क्वेश्चन आपको कंफ्यूज करने के लिए ही दिया गया था, क्योंकि अगर हम मासेस को कंपेयर करें तो हमें लगेगा कि एक्स का ज़्यादा है वाई का कम है, तो हम यहाँ पे उस तरीके से आंसर देंगे। बट आपको पहली लाइन को भी यहाँ पे इग्नोर नहीं करना कि दोनों का समान आयतन है, दोनों का अगर आयतन समान है तो दोनों का ही लेवल जो है वो बराबर रहेगा। अब मैं आपके साथ नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस करती हूँ। तो देखिए यहाँ पे हम लोगों को क्या बोल रखा है कि X react with oxygen and water to form a compound B, यानी कि एक्स एक यहाँ पे एलिमेंट है जो कि आपका ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रहा है और एक कंपाउंड बना रहा है B compound. This compound turn litmus, जो कि ये कंपाउंड जो लिटमस पेपर के इस कलर को उस कलर में चेंज कर दे रहा है। अब आगे बोल रखा है become milky on passing this. अब देखिए मिल्की वाला केस आ गया तो यहाँ पे सी ओ टू तो पक्का होगा, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि सी ओ टू जो है वो इस गैस को टेस्ट करने के लिए हम मिल्की, लाइम वाटर मिल्की वाला टेस्ट करते हैं। तो आपको इतना पता चल गया कि यहाँ पे सल्फर डाइऑक्साइड की गैस तो है नहीं, तो हम लोगों ने ये चीज़ कर लिया। इसके अलावा ये जो लाइम वाटर टर्न्स मिल्की वाला जो हम पूरा कॉन्सेप्ट देखते हैं, ये मैग्नीशियम के साथ नहीं कैल्शियम के साथ रिएक्ट करके देखते हैं। तो बेसिकली आपका जो एलिमेंट होगा वो आपका मैग्नीशियम नहीं हो सकता। तो इस हिसाब से आपके दो ऑप्शन तो हैं यहाँ पे फटाफट कट गए। अब इसके अलावा अगर हम यहाँ पे डिटेल में जाएं तो सबसे पहले ये एलिमेंट क्या है आपका, ये एलिमेंट है यहाँ पे कैल्शियम, और कैल्शियम को पहली लाइन में बोल रखा है कि ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रहे हैं, और ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट कर रहे हैं तो आपका क्या बनाएगा, कैल्शियम ऑक्साइड बनाएगा। और उसके बाद इसे पानी के साथ भी रिएक्ट कराया जा रहा है। अगर ये पानी के साथ रिएक्ट होगा तो कंपाउंड बी बनाएगा जो कि है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो आपको जो क्वेश्चन में पूछा गया है वो आपका ए हो गया आपका कैल्शियम और बी हो गया आपका कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। तो दोनों ही ऑप्शन में कैल्शियम हाइड्रोक्साइड दे रखा है, तो ये यहाँ पे इतना तक तो सही है। इसके बाद अगर मैं आपसे पूछूं कि कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का नेचर कैसा है, तो ये आपका है बेसिक नेचर का, जो कि क्या करेगा, ये जो बेसिक, ये जो कंपाउंड है ये आपका this compound turn C litmus D. अब देखिए यहाँ पे बोल रखा है ये जो कंपाउंड है, ये आपका जो बना हुआ कंपाउंड है, ये इस लिटमस पेपर को उसमें कन्वर्ट कर देगा। सिंपल सी बात है कि जो आपके बेस होते हैं ये आपका यहाँ पे रेड लिटमस को ब्लू में कन्वर्ट करते हैं, ये तो आपने पढ़ा है। ब्लू लिटमस को रेड में कौन करता है, एसिड करता है। तो इस हिसाब से ये ऑप्शन यहाँ पे कट गया। अब आगे बोल रखा है कि अगर आप इसमें क्या करोगे यहाँ पे and become milky on passing E gas. अब देखिए इसके अंदर से अगर आप यहाँ पे सी ओ टू गैस को पास करोगे तो यह कैल्शियम कार्बोनेट यहाँ पे बनाता है जो कि मिल्की नेचर का होता है। तो एक तरीके से आपको पूरी रिएक्शंस भी बता दी और यहाँ पे आपसे क्वेश्चन भी पूछ लिया गया। तो यहाँ पे जो आपका सेकंड ऑप्शन है यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। सेकंड और फोर्थ ऑप्शन में बस वो लिटमस पेपर के कलर का फ़र्क था, बाकी पूरा डिट्टो एक दूसरे से सेम दे रखा था। तो हम किस तरीके से क्वेश्चन को डिकोड करेंगे, I hope आपको ये आइडिया लगा होगा। और ये एक शॉर्ट सेशन ही है जिसमें मैंने 50 क्वेश्चन यहाँ पे कंबाइन करने की कोशिश की है, जिससे आपको एक आइडिया लगेगा कि आपको किस लेवल की तैयारी करनी है। आज के सेशन में इतना ही। अब मैं आपसे मिलती हूँ अगले सेशन में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.